Hello students, welcome back to Magnet Brains. स्वागत करती हूं, अभिनंदन करती हूं और आप सभी का फिर से वेलकम करती हूं। एक बार फिर मैग्नेट ब्रेन्स टीम की ओर से आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का बहुत बहुत स्वागत। और आज हम फिर से हमारी ही हिंदी पाठ्यपुस्तक क्लास 10th की क्षितिज भाग 2 कविता पढ़ने जा रहे हैं, जो पाठ 8 से ली गई है, जिसके कवि हैं ऋतुराज। पाठ 8 कन्यादान कविता। और कन्यादान शब्द सुनते ही आपको भी कुछ याद आएगा कि आखिर ये किससे संबंधित है। साथ ही साथ ये पिक्चर आप देख सकते हैं जो कि दिखाई दे रहा है, वैवाहिक परंपरा है। यस, तो आज हम पढ़ेंगे कन्यादान कविता जो कि कवि ऋतुराज द्वारा लिखी गई है। ठीक है बेटा, तो अच्छे से अपने मस्तिष्क को एकदम ओपन करके बैठिए, इंटरेस्ट के साथ सुनिए। और एक बात, इसमें जो भी बातें मैं आपको बताने वाली हूं, जो भी सीख मां अपनी बेटी को देती है, तो यहां केवल और केवल ये कविता बेटियों के लिए नहीं है, ये आपके एज ग्रुप के लिए, हर एक बच्चे के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप ये ना सोचें कि ये तो लड़कियों वाली कविता है, लड़कियां पढ़ लें। नो बेटा, ध्यान से सुनिएगा, उसका एक एक शब्द आपके लिए बहुत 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 महत्वपूर्ण है। तो बी एक्टिव, एक्टिव लिसनर बनना है हमें, पैसिव लिसनर नहीं बनना है। अच्छे से बैठ जाइए और ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले एज यूजुअल हम कवि परिचय देखेंगे। ओके, आइए। कवि ऋतुराज, यहां आप देख सकते हैं, कवि ऋतुराज का जन्म राजस्थान के भरतपुर जिले में सन 1940 में हुआ। उन्होंने राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर से अंग्रेजी में एमए किया और साथ ही साथ उन्होंने लगभग 40 वर्षों तक अंग्रेजी अध्ययन भी किया। ऋतुराज के अब तक के प्रकाशित काव्य संग्रहों में पुल पानी में, एक मरण धर्मा और अन्य सूरत निरत तथा लीला अरविंद प्रमुख हैं। देखते हैं और क्या है। इन्हें कई सारे पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया, जिनमें सोमदत्त, परिमल सम्मान, मीरा पुरस्कार, पहल सम्मान तथा बिहारी पुरस्कार शामिल है। बिहारी की हमने अभी पढ़ेंगे, कोर्स बी की है। उन्होंने अपनी कविताओं में यथार्थ से जुड़े सामाजिक शोषण एवं विडंबनाओं को स्थान दिया। इसी वजह से उनकी काव्य भाषा लोक जीवन से जुड़ी हुई प्रतीत होती है। इनकी रचनाओं में, इनकी कविताओं में लोक जीवन, लोक जीवन मीन्स हमारा और आपका जीवन, एक वास्तविकता, एक यथार्थ से जुड़ी हुई इनकी रचनाएं होती हैं। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ कल्पना मात्र से ही रचना कर देते हैं और हमें कल्पना प्रस्तुत करनी होती है। वो आपने सुना होगा एक कहावत कि जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि। ये बिल्कुल सही है। इनकी जो कविताएं हैं वो यथार्थ पर आधारित हैं। यथार्थ मतलब वास्तविकता। ठीक है, आइए देखते हैं कविता क्या कहती है।
यहां पर आप चित्र देख सकते हैं, अपनी बुक को ओपन करिए, देखिए पाठ आठ कन्यादान, आपकी बुक का ही ये चित्र है, एनसीईआरटी बुक है हमारी। किस तरह से बेटी की विदा करते समय मां उसको समझाती है, उसको सीख देती है और वो सीख आप सबके लिए, इवन हम सबके लिए क्या महत्व रखती है, तो ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, एक भी पॉइंट मिस ना हो पाए, इसलिए आप बहुत अच्छे से बैठिएगा, फुल ऑफ कंसंट्रेशन। ओके, अब देखिए इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, क्या है कविता का सार, वो मैं बता देती हूं। विवाह के दौरान पहली ही पंक्ति है कि कितना प्रमाणिक था उसका बेटी का दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। अर्थात मां के दुख का, मां की व्यथा का और मां की करुणा का यहाँ पर उदाहरण दिया है कवि ने, ठीक है। और साथ ही साथ माँ माँ कहती है अपनी बेटी को कि जब कहीं जाओगी, क्योंकि बेटी अभी भोली सयानी, मतलब भोली है, सयानी नहीं हुई है, आप बच्चे हैं, आपको लगता है हम तो टेंथ में आ गए, अब भी मम्मी हमें चिल्लाती रहती है, अब भी हमें डांटती रहती है, मम्मी मैं बड़ा हो गया हूं, या मम्मी अब मैं तो समझती हूँ ना। लेकिन बेटा बच्चे तो बच्चे होते हैं ना, तो अपने आप को बड़ा मत समझिए, अभी बड़े तो हमें होना ही है, बचपने को अच्छे से जी लीजिए और जो भी आपकी माँ पिता या बड़े आपके समझाते हैं उसको सुनिए और समझिए जरूर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए प्रस्तुत कविता में कवि ऋतुराज ने माँ और बेटी के बीच होने वाली घटना का वर्णन किया है। जब एक माँ अपनी बेटी को शादी के बाद विदा करती है तो उसे ऐसा लगता है मानो वही उसकी अंतिम पूंजी हो, ऐसा लगता है मानो अब उसके हाथ से सब कुछ गया और अब उसके पास कुछ नहीं रहा है। उसके दुख को प्रमाणिक करने की आवश्यकता नहीं है, है ना। कहते हैं ना प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या आवश्यकता। तो मां का जो दर्द है, वो जो मोह है, इस बात से भयभीत करता है कि उनकी बेटी नए घर में जा रही है, कहीं उसे कुछ परेशानी ना हो या उसे कोई अत्याचार ना सहना पड़े। इन सब के कारण मां चिंतित होकर अपनी फूल सी बेटी को भले बुरे का पाठ पढ़ाने लग जाती है, जिसे जीवन में आने वाले दुखों का कोई बोध नहीं है। क्योंकि बच्चे तो बच्चे होते हैं, उनको लगता है जैसा हम इस परिवार में हैं, बच्चे मतलब ना सिर्फ बेटी, बेटों की भी बात कर रही हूँ, हाँ हाँ आप ही की बात कर रही हूँ। ये नहीं है कि लड़की पराये घर जाएगी तो हमें सिर्फ उसकी चिंता है, हमें आपकी भी चिंता है, क्योंकि आपको भी अपने कार्य करने के लिए, अपनी नौकरी के लिए, अपना अपने पैरों पर खड़े होने के लिए घर से दूर तो जाना ही पड़ता है। तो ऐसे में हमें समाज की जो स्थिति है, जो मानसिकता है, उससे परिचित होना बहुत जरूरी है बेटा, अन्यथा हम कभी भी भ्रमित हो जाते हैं, किसी की भी बातों में आ जाते हैं और अंत में हम पछताते हैं और फिर हमें कुछ भी प्राप्त नहीं होता है ना। आपने वो सुना होगा ना, अब पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। अर्थात जो बड़े बुजुर्ग माता पिता आपको समझाएं तो उसे ध्यान से सुनकर अपने जीवन में लागू जरूर कीजिएगा, उसको जरूर इंप्लीमेंट करिएगा, अपनाइएगा। ओके, पहली पंक्ति है, पहला पैराग्राफ है, कितना प्रमाणिक था उसका दुख लड़की को दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। माँ के दर्द, माँ की व्यथा, माँ की वेदना का वर्णन किया है आपने। आ, आपके घर घर में भी शादियां हुई होंगी, है ना, दीदी की या चाचा की बेटी की, किसी ना किसी की तो शादियां हुई होंगी। और जब विदाई का माहौल होता है तो पहले लगता है कि नहीं, हम नहीं रोएंगे, हमें नहीं आएंगे आंसू, रोते क्यों हैं, अभी कल ही तो फिर वापस आ जाएगी। बहुत सारी बातें हैं, खासतौर से छोटे वाले भाई हैं ना जो आप लोग, वो बड़े कहते हैं कल ही तो आ जाएगी मम्मी, रोने की क्या बात है, इस तरह से बातें होने लगती हैं। लेकिन जो विदाई वाला जो माहौल होता है वो हर एक की आंखें नम कर देता है और इस दुख को प्रमाण करने के लिए किसी सबूत की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहां पर मां के दर्द को प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मां की वेदना तो सिर्फ और सिर्फ मां ही समझ सकती है। ठीक है, यहां पर वही बताया जा रहा है कि किसी भी प्रकार से माँ बेटी ना सिर्फ माँ बेटी बल्कि एक दूसरे को समझने वाली, सुख दुख बांटने वाली सच्चे मित्र भी होते हैं। और मैं तो आपसे कहूंगी कि हर एक बात अपनी मॉम मम्मी को जरूर बताया करिए। स्कूल में जाते हैं या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ जाते हैं, आज क्या किया, कैसा किया, क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, सब कुछ शेयर करना चाहिए, कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए, है ना, क्योंकि वो हम हमें बचपन से जानती हैं, उन्होंने हमें जन्म दिया है और यदि हम उनसे कुछ छुपाते भी हैं ना तब भी पता तो चल ही जाता है, इससे अच्छा हम खुद ही बता दें। ठीक है, अब क्या होता है कि लड़की अभी सयानी नहीं थी। अब थोड़ा गंभीरतापूर्वक सुनिएगा और समझिएगा। अभी इतनी भोली सरल थी कि उसे सुख का आभास तो होता था लेकिन दुख बांचना नहीं आता था। ठीक है, पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। देखिए कवि यहाँ क्या कहना चाहते हैं, लड़की अभी सयानी नहीं थी, विवाह के दौरान सयानी नहीं थी अर्थात उसे घर, गृहस्थी, रिश्ते, नाते और परेशानियों का कुछ भी भान नहीं था। वो तो माता पिता के घर में थे। आप बच्चे, हम बच्चे जब तक माता पिता की छत्र छाया में रहते हैं दुख का आभास ही नहीं हो पाता, क्योंकि दुख हम तक आता ही नहीं है, आने ही नहीं देते हैं हमारे पेरेंट्स, ढाल बनकर हमारे समक्ष खड़े हो जाते हैं। तो बेटा यहां पर यही बताया है कि लड़की अभी इतनी भोली सरल थी कि उसे सुख का आभास तो होता था लेकिन दुख बांचना ही नहीं आता था, उसे पता ही नहीं था कि दुख होता क्या है, कैसा होता है। पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की। ध्यान से सुनिएगा, यहां पर धुंधला प्रकाश एक शब्द आया है, तो धुंधला प्रकाश क्यों कहा है, मतलब कुछ जीवन की वास्तविकताओं से अपरिचित होना।
आपको सिर्फ अच्छा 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 ही दिखता है। किसी ने बहुत अच्छे से प्यार से बात कर ली तो मन में विचारधारा बना लेते हैं कि ये व्यक्ति अच्छा है। यदि किसी ने डांट दिया, चाहे वो टीचर हो या मम्मी पापा हो, ये बुरे हैं, वो आंटी अच्छी है क्योंकि वो हमसे अच्छे से बात करती हैं, वो अंकल कितने अच्छे हैं, वो तो हमें कभी नहीं डांटते। या फिर हम कहीं गए मित्रों के बीच, वहां मजा आता है क्योंकि वहां कोई डांटने वाला नहीं होता, कोई टोकने वाला नहीं होता, कोई रोकने वाला नहीं होता। तो यहाँ पर पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। अब ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर लयबद्ध पंक्तियां क्यों कहा है? यहाँ पर लयबद्ध पंक्तियां बेटा इसलिए कहा है क्योंकि जैसे पंक्तियां चली आती हैं बिल्कुल लयबद्ध तरीके से, पैरेलल लाइंस आपने देखी होंगी, ठीक है। तो जो समाज कहता आ रहा है कि लड़की कैसी होती है, लड़की होती है कमजोर, लड़की कैसी होती है घरेलू, लड़की को कैसा होना चाहिए, घर की चार दीवारी में कैद होना चाहिए, ये समाज कहता आ रहा है, सदियों से यही चला आ रहा है। उनके अनुसार क्यों? क्योंकि जब शिक्षा का अभाव था, शिक्षा का प्रचार प्रसार नहीं था, कुछ थोड़े बहुत लोग पढ़े लिखे थे, तो उन पढ़े लिखे लोगों को ऐसे पूजा जाता था जैसे साक्षात भगवान उतर आए हो, तो वो जो भी बात कहते थे उसको समाज अंधाधुंध ब्लाइंड बिलीफ के साथ मानता जाता था। तो पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। जैसा समाज सोचता गया, जैसा समाज बताता गया कि ये तो कमजोर है, ये तो सिर्फ बच्चों का पालन पोषण करेगी, ये तो सिर्फ घर गृहस्थी चलाएगी और कुछ नहीं कर सकती, और लड़कियों को शिक्षा प्राप्त भी नहीं होने दे, करने देते थे। साथ ही साथ आपने पढ़ा होगा, इतिहास में अवश्य पढ़ा होगा कि भ्रूण हत्या समझते हैं ना आप, लड़की को जन्म होने से पहले ही मार दिया जाता था, है ना। तो इस तरह से बहुत सारी जो कुरीतियां थी, रूढ़िवादी वादी विचारधारा थी, स्टीरियोटाइप्स जिसको हम कहते हैं, वो थी। उसने स्त्रियों को एकदम समाज में निम्न कैटेगरी, निम्न दर्जे का करार कर दिया था कि बस यही है। तो यहां पर कवि इस एक पंक्ति के माध्यम से बहुत बड़ी बात कहना चाहते हैं कि पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, उसे कुछ भी पता नहीं था कि क्या जमाना सोचता है, किस तरह की चालाकी मस्तिष्क में रखे रहता है, मुंह पर कुछ और और मन में कुछ और। ठीक है, कहावत है कि आ, मन में राम बगल में छुरी और बाबा तेरी नियत बुरी। बहुत एक कहावत है, लोकोक्ति है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मुंह पर तो कुछ और और पीठ पीछे कुछ और काम करते हैं या बातें करते हैं। तो कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की मां अपनी बेटी को, मैं तो कहती हूं, मैं मैं आपकी टीचर हूं ना, मैं भी आपकी मां जैसी ही हूं या आप अपनी बड़ी दीदी, जो भी आप समझें, तो मैं आपको हर एक को, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, आपको समझाइश जरूर देना चाहूंगी कि अपने माता पिता की बातों को नेगेटिव कदापि ना लें। कभी वो डांटे और मौका पड़े कभी चाटे वाटे पड़ जाए तो उसको आप ये ना लें कि कैसे मार दिया, मैं टेंथ में आ गया, मैं अभी इलेवेंथ में आने वाला हूं, ऐसे कैसे हो सकता है, मेरे ईगो हर्ट कर दिया, बहुत सारी बातें हमें आ जाती हैं। लेकिन बेटा यहाँ पर हमें क्या करना है, मस्तिष्क से सोचना है, दिल से नहीं। दिल सोचेगा दुखी होगा, मस्तिष्क से हमें रैशनली सोचना है कि क्यों डांटा, क्यों मारा। ओके, इसलिए डांटा, इसलिए मारा कि हम, मैं यदि वो काम करता या मैं यदि वो काम करती तो शायद मुझे पछतावा होता। ठीक है, तो कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की जो बात चली आ रही है, इस तरह से उन्होंने, कवि ने समझाया है कि माँ कह रही है अपनी बेटी को कि जो जमाना तुम्हें समझना, समझते आया है, जो जमाना तुम्हें मानते आया है, वो अपने आप को मत समझना, अपने आप को कमजोर मत समझना, अपने आप को अबला मत समझना। एक बहुत हिंदी साहित्यकार थे कि अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी। ये स्थिति थी उस समय, बहुत पुरानी यदि हम बात करें प्राचीन युग की, कि स्त्रियों का जीवन एकदम दयनीय था, उनको बस माँ, घर, चार दीवारी, ये सब माना जाता था। लेकिन समय जैसे जैसे बदला, शिक्षा का प्रचार प्रचार प्रसार जैसे जैसे हुआ और बहुत सारे परिवर्तन आए। आप भी देख सकते हैं, आप भी अभी अच्छे बच्चे हैं, समझदार बच्चे हैं, पढ़ रहे हैं। तो आगे देखते हैं क्या कहते हैं। देखिए वही कि कन्या सयानी नहीं, अभी उसने अपरिपक्वता है। अपरिपक्वता मीन्स अभी वो मैच्योर नहीं है, है ना, इमेच्योर है। वह भोली भाली और मासूम बच्ची है, दुनियादारी से परे है। अपनी माँ से घर में उसको सुख मिला, उसे केवल खुशियों का ही अनुभव हुआ, इसलिए आने वाली परिस्थितियां कैसी होंगी, क्या होंगी, कुछ नहीं जानती है, सारी बातों से अनभिज्ञ। आगे बताते हैं कि जिस प्रकार धुंधली रोशनी में हमें किताबों के अक्षर स्पष्ट नहीं दिखाई देते, यदि लाइट धुंधली हो या अंधेरा हो तो हम अच्छे से नहीं पढ़ पाते ना, इसलिए कहा है पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, मतलब जीवन की सच्चाइयों से उससे कोई मतलब वास्ता नहीं था और वो नहीं समझ पा रही थी। ठीक है, आ, आ, नहीं देते कोई उन अक्षरों को स्पष्ट रूप से पढ़ नहीं पाता, सिर्फ अंदाजा लगा सकता है। वैसे ही लड़की के सामने अभी काल्पनिक सुखों की एक धुंधली सी छाया है, विवाह होने वाला है, ठीक है, कन्यादान होने वाला है, तो वो सिर्फ और सिर्फ अच्छी अच्छी बात है कि शादी होगी तो मैं नए घर में जाऊंगी, मुझे बहुत सारे जेवर मिलेंगे, नए नए कपड़े मिलेंगे, ये होगा वो होगा, यहाँ घूमूंगी वहां घूमूंगी, बस अच्छी बात है। उसे क्या पता कि जो नया परिवार है वो कैसा हो, नए लोग हैं वो कैसे हो, किस कारण से किसके मन में क्या चल रहा है, कहीं लालच के वशीभूत होकर तो कोई ऐसा संबंध स्थापित नहीं करना चाहते हैं। बहुत सारी बातें हैं, तो क्रिटिकली और रैशनली हमें हमेशा सोचते रहना चाहिए। ठीक है, उसे व्यवहारिकता का ज्ञान नहीं, ससुराल की परिस्थितियां, जिम्मेदारियां और संघर्ष उसको अभी कुछ भी अंदाजा नहीं है। वो सिर्फ बस इतना है कि मैं सज धज गई हूं, दुल्हन बन गई हूं, मैं सेंटर ऑफ अट्रैक्शन हूं, खुश हो गई हूं, बस। घर जाकर, ससुराल में जाकर जिम्मेदारियां भी निभानी है। यहाँ सिर्फ बेटी थी, वहां पत्नी, बहू, भाभी, चाची, मामी, पता नहीं कितनी सारी जिम्मेदारियों के साथ उसको अपना जीवन व्यतीत करना होगा। परंतु वो तो इससे अपरिचित है, वो तो इससे अनजान है, वो तो सिर्फ और सिर्फ खुशियों की ही कल्पना कर रही है। ठीक है, देखिए फिर से देखिएगा, अच्छे से सुनिएगा। माँ ने कहा, बेटा बहुत ध्यान से सुनना है, माँ ने कहा पानी में झांक कर अपने चेहरे पर मत रीझना। माँ ने क्या कहा? पानी में झांक कर अपने चेहरे पर मत रीझना। आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। ठीक है, देखिए वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के। वस्त्र और आभूषण कैसे हैं? शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन। अब क्यों कहा ऐसा? माने ऐसा क्यों कहा कि पानी में झांक कर अपने चेहरे पर मत रीझना, अर्थात अपनी सुंदरता पर मोहित मत होना। स्त्री हो, लड़की हो, बहुत तारीफ करेंगे लोग तुम्हारी, स्वार्थ में आकर बहुत कई बार तुम्हारी ऐसे ही प्रशंसा कर देंगे, तो उस प्रशंसा में बह मत जाना। यदि प्रशंसा में तुम बह गई तो तुम्हें बाद में पछताना पड़ेगा। तो प्रशंसा, और एक बात बता दूं बेटा कि मान लीजिए, सबसे कहती हूं मैं, सिर्फ लड़कियों को नहीं, हर एक बच्चे को यहां पर शामिल करना चाहूंगी। आप अभी बच्चे हैं, बहुत अनजान हैं, छोटे छोटे पौधे हैं, ठीक है, तो वृक्ष बनने में अभी आपको टाइम है। तो यहां पर बताना चाहते हैं कि अपने चेहरे पर मत रीझना, प्रशंसा में मत आना। मान लीजिए आप कोई बहुत अच्छा कोई गीत गाते हैं, कोई डांस करते हैं, कोई कविता सुनाते हैं, या कोई भाषण देते हैं, या कहीं भी कोई कंपटीशन में आप प्रतियोगिता में भाग लेने गए हैं, ठीक है, आपकी बात बता रही हूं। अब वहां पर बहुत सारी भीड़ है, दो सौ, दो सौ, दो सौ लोग हैं। अब उस भीड़ में आपके काव्य के या भाषण के तुरंत बाद कोई एक व्यक्ति आता है और कहता है गजब गजब कर दिया बेटा तुमने, तुमसे अच्छा तो मैंने आज तक कोई वक्ता ही नहीं देखा, या तुमसे अच्छा तो कोई नृत्य करने वाला ही नहीं देखा। तारीफों के पुल बांधे जा रहे हैं, अलंकार हमने पढ़े ना, अतिशयोक्ति अलंकार किए जा रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, हम उसकी तारीफों में अपने आप को बहुत खुश, बहुत प्रसन्नचित महसूस करेंगे कि क्या बंदा है, मतलब इतने लोगों में सिर्फ एक समझदार व्यक्ति है जो मेरी प्रशंसा कर रहा है। हम उसकी बातों में आ जाएंगे और वो कहेगा, उसके मन में हो सकता है कोई स्वार्थ हो, तो प्रशंसा, यदि हमने कोई प्रशंसनीय काम किया है तो भीड़ से तालियों की आवाज आएगी और एक नहीं पचास लोग आपकी तारीफ करेंगे। लेकिन जहां कहीं आपको लगे कि कुछ एक ऐसा हो रहा है, उनकी बातों में मत आ जाना। बच्चे हो अभी, जीवन बहुत छोटा है आपका, मतलब अभी तक जो हुआ है, अभी आगे आगे हर एक पड़ाव, हर एक कदम आपको अनुभव देता है और अनुभव ही हमें जीने की कला सिखाता है, ठीक है। अब माने क्या कहा, आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। आ, आपने देखा होगा पुराने या कहीं इतिहास में सुना होगा कि पहले क्या क्या होता था, जाति प्रथा थी, है ना, बाल विवाह था, दहेज प्रथा थी। दहेज प्रथा का बोलबाला तो इतना खतरनाक था कि दहेज ना देने पर बेटी को ससुराल वाले जलाकर मार भी देते थे, ऐसा भी होता था। इसलिए यहां पर यह उदाहरण दिया है कवि ने, ऋतुराज जी ने, कि आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं।
कभी कभी आत्मदाह भी कर लेती थी लड़कियां। आत्मदाह मीन्स स्वयं भी जलकर मर जाती थी, क्योंकि वो ससुराल के दुख से, प्रताड़ना से इतनी कमजोर हो जाती थी। अब वो ये सोचती थी कि माता पिता के पास जाऊं भी तो कैसे जाऊं, क्योंकि बंधन है इतने सारे, इतने सारी जिम्मेदारियां, घर से बाहर कदम रखने दे तब तो ठीक है। तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं। तो मां ने कहा कि अपने चेहरे पर भी मत रीझना, ऐसा नहीं है कि किसी ने प्रशंसा की और तुम उनकी बातों में आ गए और चलो ठीक है। साथ ही साथ आग रोटियां सेकने के लिए है बेटा, जलने के लिए नहीं। कितनी भी विपरीत परिस्थितियां क्यों ना आ जाए, कितनी भी कठिन परिस्थितियां क्यों ना आ जाए, अपने हौसले को कभी मत खोना। अपने आप का जो आत्मविश्वास है उसको छोटा कभी मत होने देना, क्योंकि अक्सर जैसा अभी मैंने बताया कि आ, कन्याएं अपने आप का दहन भी कर लेती थी, जल भी जाती थी स्वयं भी। तो आग सिर्फ रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। इस बात का ध्यान रखना कि अपने संस्कारों को, परवरिश को, मर्यादाओं को अपने मन में सहेज कर रखना, लेकिन इनको कमजोरी मत बनने देना। ये मत बनने देना कि अच्छा मैं संस्कारी हूं या मैं नहीं जवाब दे रही हूं तो आपसे कोई भी कुछ कहता जाए और हम सुनते जाएं, कदापि नहीं। जहां बात हो कि कुछ अन्याय वाली बात है, अपनी आवाज को उठाना है, बिल्कुल उठाना है बेटा। आप सही कह रही हूं मैं कि चुपचाप से सुनते नहीं रहना है। बस ये याद रखना है कि हम जो कह रहे हैं उसको कहने का साहस तो हम में आ जाता है, लेकिन कभी-कभी हम सलीका भूल जाते हैं। तो सच कहने के लिए भी साहस प्लस सलीका, मतलब किस तरह के से हम अपनी बात को रखें, वो जरूर हमें आना चाहिए। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के, शाब्दिक भ्रमों की तरह। अब भी मैंने बताया आपको कि प्रशंसा में आकर हम अपने मस्तिष्क का जो बुद्धि है, विवेक, उसको खो देते हैं और भावनाओं में बह जाते हैं। ये जो शाब्दिक भ्रम बहुत खतरनाक होते हैं, बेड़ियों की तरह। बेड़ी मीन्स बंधन, जंजीरें। ऐसा लगता है कि यदि कोई हमारी प्रशंसा करता जाएगा, तारीफें करते जाएगा, हमें कोई उपहार देता जाएगा, तो हम उसकी बातों में आते जाते हैं, आते जाते हैं, आते जाते हैं और हम अपना आत्मसम्मान खोते जाते हैं। इट्स बेटर कि हम किसी से ना कुछ लें और ना किसी को कुछ दें। अपने आप में जियो ना भाई। हम, हमारे पास जो है वो बेस्ट है, I am the best. Last previous video जो हमने देखा था, मैंने उसमें डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के पांच सेंटेंसेस आपको बताए थे ना, I am the best, I can do it, God is always with me, I am a winner and today is my day, of course. ठीक है, तो वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के, इनमें कभी भी नहीं उलझना। अक्सर क्या होता था कि विवाह के समय बहुत सारे आभूषण, सोने चांदी हीरे, पता नहीं क्या का चढ़ावा चढ़ गया। बेटी को इतना सारा दहेज, दहेज तो दिया है, साथ ही साथ ससुराल वाले इतना सिर से लेकर पैर तक उसको देवी लक्ष्मी का रूप बना दिया, बहुत सारे गहने जेवर बढ़ा दिए। अब ससुराल वाले कुछ भी कहेंगे, लड़की चुप।
क्यों? इतना सारा पहना भी तो हूं मैं इनका, मत पहनो ना, क्या आवश्यकता है। अर्थात उस बात को या उनके सामने हम झुक जाते हैं जिनके एहसानों के तले दबे होते हैं। एहसानों के तले हमें नहीं दबना है, हमारे पास जो है उसमें हमें संतोष के साथ अपना जीवन व्यतीत करना है। देखिए माँ कहती है कि अपनी सुंदरता पर अभिमान कभी मत करना, क्योंकि ये तो अस्थायी होती है, है ना, स्थायी तो है नहीं। पत्ते की तरह जीवन चक्र, हमने आत्मकथ्य पढ़ी थी कविता प्रीवियस वीडियो में कि जीवन कैसा है, एक कोपल छोटा सा पत्ता या बड़ा पत्ता या पत्ता सूख कर गिर गया, खत्म। ठीक इसी प्रकार से हमारा ये शरीर है। बच्चे थे, थोड़े बड़े हुए, फिर और बड़े हुए, युवा हुए, बुढ़ापा आया, झुर्रियां हो गई, पूरा बिल्कुल एकदम चला गया और अंत में हिंदी में हो गया समापन। अर्थात अपने इस मोह जाल में कभी मत फंसना, क्योंकि ये तो स्थायी है ही नहीं। स्थायी है तो सिर्फ आत्मा, और आत्मा को यदि हम पवित्र रखेंगे तो परमात्मा हमारी आत्मा में निवास करेगा। बिल्कुल सही है। आगे कहती है कि आग रोटियां सेकने के लिए होती है, उंगलियां जलाने के लिए नहीं। तुम्हें अपनी रक्षा स्वयं करनी होगी। यदि कोई तुम्हें उस आग में जलाने का प्रयास करे तो तुम उसे रोकना, उसका विरोध करना, उसे सफल मत होने देना, क्योंकि तुम तो वो शक्ति हो जिसके आगे कोई नहीं टिक पाता। ठीक है, आ, एक आ, दो पंक्तियां मुझे याद आ रही हैं। चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी, ये पापियों को हक नहीं कि ले ये परीक्षा तेरी। ठीक है, आ, आ, इसी तरह से कुछ पंक्तियां हैं। तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल, तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। जो तुझसे लिपटी बेड़ियां, समझना इनको वस्त्र तू, जो तुझसे लिपटी बेड़ियां, समझना इनको वस्त्र तू, ये बेड़ियां पिघाल के बना ले इनका अस्त्र तू, ये बेड़ियां पिघाल के बना ले इनका अस्त्र तू। तो खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू चल, तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है। चूनर उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कप कपाएगा, चूनर उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कप कपाएगा। अगर तेरी चूनर गिरी, अगर तेरी चूनर गिरी तो एक भूकंप आएगा। अगर तेरी चूनर गिरी अर्थात यदि तेरे मान सम्मान को कोई आहत करता है तो तू जिस तरह से देवी दुर्गा का रूप है ना, काली का रूप भी धारण कर सकती है। अपने आप को कमजोर नहीं समझना है। ठीक है, चूनर बन, उड़ा के ध्वज बना, गगन भी कप कपाएगा। अगर तेरी चूनर गिरी तो एक भूकंप आएगा। तू चल, तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है। यहां पर कवि ऋतुराज ने यही कहा है कि यदि कोई तुम्हें उस आग में जलाने का प्रयास करे कोई, तो तुम उसे रोकना, उसका विरोध करना, उसे सफल मत होने देना।
कवि यहाँ दहेज के लालचियों पर निशाना साधते हुए कहना चाहते हैं कि किस तरह से लोग दहेज के लिए अपनी बहू को आग के हवाले करने से भी नहीं चूकते थे। अब तो ऐसा नहीं है। और आगे कवि माँ के माध्यम से बेटी को सीख दे रहे हैं कि तुम वस्त्र आभूषण आदि के मोह में मत फंसना। ये सब सुंदरता तो बढ़ाते हैं किंतु महिलाओं के लिए बंधन भी हो जाते हैं। ठीक है, माँ इन सब सामानों को स्त्रियों के लिए बेड़ियां मानती है। जो तुझसे लिपटी बेड़ियां समझना इनको वस्त्र तू, ये बेड़ियां पे घाल के बना ले इनका अस्त्र तू, और नहीं चाहती कि उसकी बेटी किसी बंधन में बंधी रह जाए। ठीक है, इस तरह से अपने आप को आत्मसम्मान के साथ अपना जीवन व्यतीत करना है। मनुष्य जीवन बहुत खूबसूरत है, सबसे अच्छा, सबसे अनमोल। माँ ने कहा लड़की हो ना पर लड़की जैसी दिखाई मत देना। अब ये बड़ा अटपटा है, आप सोच रहे होंगे ये कैसे होगा। माँ ने कहा लड़की हो पर लड़की जैसी दिखाई मत देना। अब देखिए बेटा, फिर मैं आपको बताती हूं कि माँ ने ऐसा क्यों कहा कि लड़की तो हो पर लड़की जैसी दिखाई मत देना। बताती हूं आपको कि क्यों कवि ने ऐसा कहा। ठीक है, लड़की, लड़की को क्या माना जाता था? कमजोर। ठीक है, कमजोर और एकदम चुपचाप से बिल्कुल घरेलू, हाँ घरेलू माना जाता है, सिर्फ जो बच्चों का पालन पोषण करे, पालन पोषण करने वाली, चार दीवारी में कैद रहने वाली, चार दीवारी में, ठीक है, इस तरह से लड़की को माना जाता है। हम्म, ऐसे ही माना जाता है ना। माँ ने कहा लड़की होना पर लड़की जैसी दिखाई मत देना, अर्थात जो समाज तुम्हें देखता है, जो समाज जिस तरह से जो समाज के ठेकेदार हैं, जो पुरुष वर्चस्व बताना चाहते हैं कि पुरुष ही समाज की शान है, पुरुष ही समाज की आन है, इस तरह से उन पर व्यंग किया है ऋतुराज जी ने कि लड़की तो हो पर लड़की जैसी दिखाई मत देना, अर्थात जैसा समाज आपको देखना चाहता है ना वैसा अपने आप को मत दिखाना, क्योंकि तुम तो बहुत शक्तिशाली हो, तुम तो बहुत ताकतवर हो, तुम्हारे अंदर तो इतनी सहन शक्ति है कि किसी के अंदर भी नहीं। माँ, माँ का रूप जब लेती है, माँ नौ महीने अपनी कोख में बच्चे को रखती है, उसके बाद जन्म देती है, उससे बड़ी शक्ति, उससे बड़ी सहन शक्ति तो कोई भी नहीं है, है ना। आपने सुना होगा कि परमात्मा स्वयं धरती पर नहीं आ सका तो उसने माँ को बना दिया। ये है माँ और वो है लड़की। ठीक है, तो हमें अपने जीवन में हमेशा लड़कियों के प्रति, स्त्रियों के प्रति सम्मान की भावना रखनी चाहिए, क्योंकि हम जिसके से मतलब हमारा जन्म जहां हुआ वो माँ ही है, वो एक लड़की ही थी, वो एक स्त्री थी, जिसके कारण हम इस धरा पर आए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है, ओके।
तो बेटा यहाँ पर माँ ने कहा लड़की होना पर लड़की की तरह दिखाई मत देना, कि जिस तरह से जमाना हमें देखते आया है, लड़कियों को समझते आया है, वो हमें नहीं दिखना है। बेटी सशक्त बने, कमजोर या दबी कुचली अबला नारी ना रह जाए, वह अपनी समस्याओं का हल स्वयं खोजे, किस पर किसी पर भी आश्रित ना रहे, खराब परिस्थितियों का सामना डट कर करे। समाज के स्त्रियों का शोषण होता है क्योंकि उन्हें कमजोर माना जाता है। स्त्रियों के गुण दया, क्षमा, शीलता, विनम्रता, इनको ध्यान से सुनिएगा। देखिए स्त्रियों के जो गुण हैं क्षमा, शीलता, विनम्रता, लज्जा, उनका आभूषण है। और इन आभूषणों को ही समाज में क्या मान लिया जाता है, उनकी कमजोरी। कि क्षमाशीलता, यदि मान लीजिए उनके साथ कोई छोटी मोटी बात कह जाता है तो वो सोचती है कोई बात नहीं, माँ माँ का रूप होता है ना, चलो क्षमा कर देते हैं। और एक क्षमा को क्या मान लिया जाता है, कमजोर है क्योंकि हमारा सामना नहीं करने वाली कर पाएंगी, इसलिए हमको क्षमा कर दिया है ना। दूसरा विनम्रता, विनम्रता अर्थात पोलाइटनेस। पोलाइटनेस को भी बड़ा कमजोर सा मान लिया जाता है कि ये तो बहुत विनम्र है। तो विनम्र तो रहना है, लेकिन विनम्रता की आड़ में दब्बूपन नहीं दिखाना है। जहां मौका आए, जहां अवसर आए, जहां लगे कि मुझे तो अपना काम करना है, मुझे अपनी बात रखना है, तो अवश्य रखिएगा, पीछे मत हटिएगा। लज्जा, हया, शर्म, है ना, तो ये कि कहां क्या कहना चाहिए, किसके सामने किस तरह से व्यवहार करना चाहिए, बड़े से छोटे से बराबरी वालों से, तो इसका हम स्त्रियां खास तौर से ध्यान रखती हैं। लेकिन समाज में क्या मान लिया जाता है कि इनको कुछ नहीं आता इसलिए चुप रहती हैं, ठीक है। तो और ये ऐसा नहीं कि सभी ऐसा मानते हैं बेटा, जो शिक्षा से परे हैं, जो शिक्षा से दूर दूर तक जिनका कोई नाता नहीं है, उनके मन में इस तरह से मिसकंसेप्शन अर्थात गलतफहमियां जन्म ले जाती हैं और उसके कारण वो कहते हैं उनकी कमजोरी। मां कहती है कि बेटी हर अत्याचार, अन्याय और बेईमानी के खिलाफ आवाज उठाती रहना, चुप नहीं रहना, कभी असहाय महसूस ना करना, मुसीबत पड़ने पर दूसरों की सहायता मांगने के बजाय अपने आप को सक्षम बनाना, क्योंकि तुम अबला नहीं, तुम सबला हो, तुम देवी दुर्गा भी हो और देवी काली भी हो। अर्थात अपनी शक्तियों को पहचानना। किसी से फिजिकली कोई स्ट्रांग हो सकता है, मेल और फीमेल में थोड़ा सा फिजिकली स्ट्रांगनेस का अलग होता है, लेकिन यदि बात करें सहन शक्ति की और अक्लमंदी की, तो ये आप स्वयं अनुमान लगा सकते हैं कि सहन शक्ति किसमें अधिक है, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न है, आपके विचार से माँ ने ऐसा क्यों कहा कि लड़की तो होना पर लड़की जैसी दिखाई मत देना? क्यों कहा था कि लड़की होना पर लड़की जैसी दिखाई मत देना? अर्थात जो समाज देखता आया है, जैसा नजरिया, जैसा पर्सपेक्टिव समाज ने बनाया है, कुछ समाज के ठेकेदारों ने जैसा पर्सपेक्टिव या जैसा दृष्टिकोण लड़कियों के प्रति बनाया है, वैसा तुम अपने आप को मत समझना, ठीक है।
मेरे विचार से लड़की की माँ ने ऐसा इसलिए कहा होगा कि लड़की होना पर लड़की जैसी मत दिखाई देना, ताकि लड़की अपने नारी सुलभ गुण, कौन कौन से नारी सुलभ गुण? सरलता, निश्चलता, विनम्रता, <coughs> सॉरी, सरलता मीन्स साधारण, निश्चल, किसी से छल कपट या द्वेष की भावना नहीं रखती है, साथ ही साथ पोलाइटनेस, विनम्रता आदि गुणों को तो बनाए रखे, परंतु वह इतनी कमजोर भी ना हो पाए कि लड़की समझकर ससुराल के लोग या अन्य कोई भी लोग उसका शोषण करने लगे, ठीक है। इसलिए यहाँ इसके अलावा वह भावी जीवन की कठिनाइयों का साहसपूर्ण मुकाबला भी कर सके, ये कहना चाहती है। इसलिए ऐसा कहा था माँ ने कि बेटी लड़की तो हो लेकिन लड़की जैसी दिखाई मत देना, अर्थात जो समाज देखना चाहता है वैसी अपने आप को तो तुम मत समझना। आया समझ में? आया ना बेटा? ओके, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए, आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। तो इन पंक्तियों में समाज में स्त्री की किस स्थिति की ओर संकेत किया गया है? क्या होता आया है या क्या समाज में लड़कियों के साथ या ससुराल वाले किस तरह से अत्याचार करते थे, वो इसमें है। इन पंक्तियों में समाज में स्त्रियों की कमजोर स्थिति और ससुराल में परिजनों द्वारा शोषण करने की ओर संकेत किया गया है। कभी-कभी क्या होता था, कभी-कभी बहुएं इस शोषण से मुक्ति पाने के लिए स्वयं को आग के हवाले करके अपनी जीवन लीला समाप्त भी कर देती थी। इसलिए मां ने बहुत अच्छे से समझाया कि आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। इतनी भी त्रस्त मत हो जाना, ऐसे यदि नहीं आपको लग रहा है तो बिल्कुल अपने आप को एक सशक्त महिला की तरह आगे लाना और घर परिवार या जहां आपको आना हो एक बार सूचना तो दे देना। पहली बात तो अपने आप को प्रत्यक्ष रूप से उसके काबिल बनाना, सक्षम बनाना, ताकि आप पर कोई उंगली ना उठा सके। अत्याचार तो बहुत दूर की बात है। अगला प्रश्न, मां ने बेटी को सचेत करना क्यों जरूरी समझा? क्यों समझाया बेटी को? बेटी को जब विवाह विदा हो रही थी तो मां ने क्यों समझाया, क्या जरूरत था? क्या लड़की को कुछ पता नहीं था? लिखा था ना पंक्तियों में कि लड़की अभी भोली सयानी थी, उसको सुख का आभास तो था लेकिन दुख बांचना नहीं आता था। तो मां ने इसलिए कहा कि आ, क्योंकि उसकी बेटी अभी भोली और ना समझ थी, जिसे दुनियादारी और छल कपट का पता ना था, उसको बस यही लगता था जो मीठी मीठी बोलते हैं वो अच्छे होते हैं, जिसने कड़वी अर्थात सच कुछ बोल दिया वो बुरे होते हैं। तो मीठी बोलने के पीछे कुछ स्वार्थ भी निहित होता है, तो मीठी मीठी बोली में भी नहीं आना है हमें। हर एक को तर्क शक्ति शक्ति के साथ ध्यान से सुनना है, समझना है, उसके बाद ही आगे निर्णय लेना है।
वह लोगों की शोषण प्रवृत्ति से अनजान थी कि किस तरह से शोषण किया जाता है या किस तरह से कौन-कौन सा शोषण किया जा सकता है। शोषण सिर्फ और सिर्फ शारीरिक ही नहीं होता बेटा, मानसिक शोषण भी होता है, मेंटल हरासमेंट है ना। मानसिक रूप से किसी को प्रताड़ित करना भी एक कानूनन अपराध है। यदि मानसिक रूप से बहुत, ऐसा नहीं है कि सिर्फ शारीरिक प्रताड़ना दी जाए तभी वो अपराध है, मानसिक रूप से किसी को प्रताड़ना देना भी बहुत बड़ा अपराध है। तो हमेशा अपने आप के व्यवहार में या हम अपना जो व्यवहार है उसमें इतना अच्छे रहना, इतनी अच्छी मीठी शहद घोलते रहना, अधिक नहीं, नहीं तो कीड़े पड़ जाते हैं, है ना। तो इतने अच्छे से हमें व्यवहार कुशल बनना है ताकि किसी को भी ये ना लगे कि कैसा कटु शब्द बोलते हैं, कैसी भाषा है इनकी, है ना। तो इस तरह से उन्होंने ये कहा कि वह लोगों की शोषण प्रवृत्ति से अनजान थी। इसके अलावा वह शादी विवाह को सुखमय एवं मोह कल्पना का साधन समझती थी। वह ससुराल के दूसरे पक्ष से अनभिज्ञ थी। उसको लगता था, जैसा मैंने आपको बताया था प्रीवियस वीडियो में, कि शादी हो रही है, मैं दुल्हन बनी हूँ, इतने सारे गहने, इतने सारे जेवर, मेहमान, नए नए कपड़े, ओ वाह कितनी अच्छी लग रही हूँ मैं, इस कल्पना में खो गई। अब उसे पता नहीं कि जिम्मेदारियां कौन-कौन सी निभाना है, कैसे कैसे लोगों से उसका सामना होना है। ठीक वैसा ही मैंने आपसे ये भी कहा था कि हर एक बच्चे को परिवार से दूर रहना होता है, कभी पढ़ाई के लिए, कभी जॉब के लिए, कभी किसी कार्य के लिए। तो अपने आप को इतना सक्षम और इतना सशक्त बना लेना है कि हम किसी बातों में बह ना जाएं और बहकर कहीं डूब ना जाएं, अर्थात पछतावा ना हो हमें। ठीक है, नेक्स्ट, पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। इन पंक्तियों को पढ़कर लड़की की जो छवि आपके सामने उभर कर आ रही है उसे आप शब्दबद्ध कीजिए। पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, जैसे लाइट कम हो या धुंधला सा, कहीं कहीं से भी बिजली की कोई व्यवस्था ना हो, सनलाइट नहीं आ रही हो और आपसे कहा जाए कि पढ़ो, अब क्या करोगे, अंधेरा है, थोड़ा थोड़ा सा अंधेरा है, धुंधला सा कुछ, अब क्या करोगे, आप कोशिश तो करोगे लेकिन उसको पढ़ नहीं पाओगे। ठीक उसी तरह से आपकी उम्र के बच्चों के साथ है कि जीवन आपको बहुत अच्छा लग रहा है, कुछ तो नहीं है, जीवन है ही क्या, और ऊपर से मम्मी पढ़ने पढ़ने का कहती रहती है, टीचर होमवर्क देते रहते हैं, हम क्या क्या करें, है ना। इस तरह से हमारे विचार मस्तिष्क में बहुत सारे बहुत सारे विचार मस्तिष्क में आने लगते हैं कि क्या क्या करें। टीचर सपोज आप स्कूल गए और पूछने लगे कि होमवर्क किया, मैम उन्होंने भी दिया था ना, मैथ्स का मिला था, साइंस का मिला था, सोशल का मिला था, इंग्लिश का मिला था, हिंदी का मिला था, मैं क्या क्या करूं। One by one, step by step आगे बढ़ना है, अच्छे से करना है। तो किसी भी कार्य को लेकर एकदम हताश नहीं होना है कि अब मुझसे नहीं होगा।
शुरुआत तो कीजिए। शुरुआत हमेशा पहली सीढ़ी पर कदम रखकर ही की जाती है, तभी हम जाकर छत पर पहुंच पाते हैं। ऐसा तो नहीं कि हम पहली सीढ़ी पर पैर रखेंगे और छठवीं पर रख देंगे और उसमें हम छत पर पहुंच जाएंगे, क्या होगा, धड़ाम से गिर जाएंगे। तो जिस प्रकार हम छत पर जाने के लिए सीढ़ियों का सहारा लेते हैं, एक एक स्टेप करके आगे जाते हैं, ठीक वही उसी प्रकार से हमें अपने जीवन में भी शनैः शनैः आराम से आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ना है, है ना। तब जाकर कहीं हमें जीवन में ऐसा नहीं कि सफलता हमारा इंतजार कर रही है कि आओ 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 मेरे पास आओ, मैं बैठी हूं तुम्हारे लिए। नो, मेहनत करनी होगी, बहुत मेहनत करनी होगी और सिर्फ और सिर्फ सफलता को सोचकर मेहनत नहीं करनी है कि मुझे तो मान लीजिए कोई एम किया आपने, कोई गोल सोच के रखा है कि मुझे ये बनना है, मुझे ये करना है, तो सिर्फ उसमें आप उसी को मत सोचिए, जाना कैसे है उस रास्ते पर देखिए। एक उदाहरण मैं फिर से देती हूं। मान लीजिए आपको नीचे जाना है, दा, दादाजी नीचे वाले रूम में शिफ्ट हैं और मम्मी ने कहा कि दादाजी को ये कुछ सामान देकर आ जाओ। अब आपको क्या लगा, मुझे जल्दी से जाना है, और आप बिल्कुल बिना देखे जा रहे हैं भागते भागते, आपको पता नहीं एक सीढ़ी है दूसरी सीढ़ी है, कहाँ कदम रखूं, और पता चला कि मुझे लगा यहाँ एक सीढ़ी है वहां दो थी और मैं गिर गया। जाना है दादाजी के पास, याद रखना है, लेकिन रास्ते पर तो ध्यान देना है ना बेटा, मंजिल को पाना है लेकिन किस पथ पर हमें चलना है वो मत भूलना, ठीक है। तो अब क्या हुआ, उपर्युक्त काव्य पंक्तियों को पढ़कर हमारे मन में लड़की की जो छवि उभरती है वो कुछ इस प्रकार से है कि लड़की अभी सयानी नहीं थी। सयानी अर्थात समझदार, समाज के जो आ, नियम कानून सोच विचार उससे वो अनभिज्ञ थी, एकदम अनजान थी, ठीक है। लड़की को दुनिया के उजले पक्ष की जानकारी तो है, यहाँ पर उजले पक्ष में किसको कहा है, अच्छी अच्छी बातों की, कि ऐसा होता है वैसा होता है, शादी के बाद ये होगा ये होगा, मुझे कितना मजा आएगा, है ना, ये तो है। पर दूसरे पक्ष छल कपट शोषण आदि की कोई जानकारी नहीं है। वो तो सोचती है सब कुछ आसान है, यूं हो जाएगा, उसमें क्या है। तो ये लड़की विवाह की सुखद कल्पना में खोई हुई है। अर्थात हम अभी आपकी बात कर रही हूं मैं, आप सबकी बात कर रही हूं, ना केवल लड़कियों की, सबकी बात कर रही हूं कि जितना आसान हम समझते हैं जीवन को उतना आसान नहीं है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हम कठिन समझकर हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहें कि मुझे कुछ नहीं करना, जीवन तो बहुत कठिन है, मैडम ने कहा था कि बिल्कुल कठिन है, अब अब मम्मी मैं कुछ नहीं कर सकता, अब मुझे पढ़ना भी नहीं है क्योंकि जीवन कठिन है। <laughs> ये भी नहीं सोचना है, ठीक है। क्या करना है, वही बात स्टेप बाय स्टेप। अभी आप टेंथ में हैं, टेंथ पर फोकस करिए, ठीक है। विद्यार्थी जीवन में आप सिर्फ और सिर्फ अपनी स्टडी, अपने अध्ययन पर ध्यान दीजिए। जैसे जैसे आपकी क्लासेस <coughs> बढ़ती जाएंगी, सॉरी, आप कॉलेज में जाएंगे, कॉलेज में आप एक चुन लेंगे कि मुझे इस पर करना है, फिर उस पर मेहनत कीजिए। ऐसा नहीं कि मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगी, है ना। तो छाया मत छूना हमने कविता पढ़ी थी ना, जो हो चुका, जो हम परिवर्तित नहीं कर सकते, उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है। क्या होने वाला है उसके बारे में भी बिल्कुल नहीं सोचना है। सोचना किसके बारे में? जो वर्तमान है, जो हमारे हाथ में है, उसी को हम परिवर्तित कर सकते हैं, उसी को हम सुधार भी सकते हैं, संवार भी सकते हैं। जो गया सो गया, जो आने वाला है वो हमें नहीं पता। यदि वर्तमान को हमने संवार लिया या संजो लिया या अपनी मुट्ठी में कैद कर लिया तो भूत भी हमारा, भविष्य भी हमारा। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आ, उसी का है, उसे केवल सुखों का एहसास है, दुखों का नहीं। उसे ससुराल की प्रतिकूल परिस्थितियों का कोई ज्ञान नहीं। प्रतिकूल मीन्स विपरीत, ठीक है। तो मां ने यही कहा था कि जो भी हो उसका एकदम सिर झुकाकर नतमस्तक होकर उस अन्याय को सहना मत, उसका प्रतिकार भी करना, उसका सामना करना और <coughs> डटकर करना, ठीक है। चलिए, मां को आ, बेटी अंतिम पूंजी क्यों लग रही थी बताइए? मां ने बेटी को अंतिम पूंजी क्यों कहा है? कितना प्रमाणिक था उसका दुख लड़की को दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो, ऐसा कहा था ना। तो मां ने अपनी बेटी को अंतिम पूंजी क्यों कहा? मां को अपनी बेटी अंतिम पूंजी इसलिए लगी क्योंकि वो उसके सुख दुख की साथी थी, हर एक बात सब कुछ कहती थी। लेकिन अब तो वो वर पक्ष को हमेशा के लिए सौंप रही है ना, अब तो बेटी पराई हो गई ना। ऐसा माना जाता है कि विवाह हुआ और बेटी पराई। अब वो अलग बात है कि आप लोग कहते हैं कौन सी पराई, दूसरे दिन घर भी तो आ जाती है वापस, <laughs> यही कहते हैं अक्सर आप जैसे भैया छोटे छोटे, है ना। तो अब क्या हुआ कि मां अपनी बेटी को अंतिम पूंजी इसलिए लग रही थी क्योंकि कन्यादान के बाद मां एकदम अकेली रह जाएगी। उसकी बेटी ही उसके सुख दुख की साथिन थी, जिसके साथ वह अपनी निजी बातें बांट लिया करती थी। इसके अलावा बेटी मां के लिए सबसे प्रिय, अब यहां पर वस्तु जो लिखा है वो, अब आप इसका बिल्कुल विरोध करिए कि लड़की कोई वस्तु नहीं है। नाइन्थ क्लास का एक चैप्टर याद है आपको, कृतिका का एक चैप्टर था रीढ़ की हड्डी, जिसमें उमा नामक एक लड़की थी, याद होगा आपको, पढ़ा था ना रीढ़ की हड्डी। किस तरह से उमा ने लड़के वालों को खदेड़ कर भगा दिया था, किस तरह से शंकर था, शंकर था लड़के का नाम, गोपाल प्रसाद था होने वाले ससुर का नाम, राम स्वरूप था लड़की का नाम, उमा था, सॉरी राम स्वरूप था लड़की के पिता का नाम, प्रेमा था लड़की की मां का नाम और उमा था स्वयं लड़की का नाम। तो किस तरह से वो चाहते थे कि लड़की कैसी मिले, कम पढ़ी लिखी, हमें तो अच्छी चाहिए, सारे गुण उसमें होना चाहिए, गाना आना चाहिए, बजाना आना चाहिए, सिलाई आनी चाहिए, कढ़ाई आनी चाहिए, बनाना, सब कुछ आना चाहिए। और लड़के को <laughs> कुछ नहीं आता था, क्योंकि उसका जब चरित्र चिट्ठा पाटा सब खोला उमा ने, तो उसकी तो बैकबोन ही नहीं थी, रीढ़ की हड्डी ही नहीं थी, अर्थात उसका कोई चरित्र ही नहीं था, उसका कोई आचरण ही नहीं था। और जब उमा ने ये सारी बातें उनके सामने रखी थी तो कैसे वो दुम दबाकर भागे थे ना। तो यही कहना चाहते हैं कि क्या हुआ और उमा ने यही कहा था कि लड़की मतलब मैं कोई वस्तु नहीं है जिसका आप मोल भाव किए जा रहे हैं कि ये भी आता है वो भी आता है, चुप हूं मैं। हाँ, चश्मा मेरे ऊपर चश्मा देखकर उमा ने कहा था कि चश्मा देखकर क्या समझ रहे हैं आप कि मैं पढ़ी लिखी हूं? हाँ मैंने बीए किया है, आपको दसवीं पास चाहिए थी ना, नहीं हूं मैं दसवीं पास, मैं बीए पास हूं। तो वो शंकर के पिताजी जो गोपाल प्रसाद थे वो भड़क गए थे कि राम स्वरूप जी आप होने वाले संबंधी थे हमारे, लेकिन आपने हमसे झूठ बोला, लड़की की पढ़ाई छुपाई, हमें तो कम पढ़ी लिखी लड़की चाहिए थी। और ऐसा क्यों होता था? ऐसा इसलिए मानते थे समाज के लोग कि अधिक पढ़ी लिखी लड़की होगी, ये सोच थी उनकी, ऐसा है नहीं। किस तरह की सोच थी? निम्न निम्न सोच थी, छोटी सोच थी, ठीक है, तुच्छ सोच थी कि यदि लड़की अधिक पढ़ी लिखी होगी तो वो मुंह चलाएगी, वहां पा, पाठ में लिखा था हमारे साथ तर्क वितर्क करेगी। अरे भाई, तर्क वितर्क करना और अच्छे से बात कहना ये दोनों अलग अलग बातें हैं। तर्क वितर्क से डर रहे हो मतलब आप, आप शिक्षित हो ये चलता है, लेकिन लड़की शिक्षित हो ये आपको डाइजेस्ट ही नहीं होता, पच नहीं पा रहा है। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि लड़की बिना पढ़ी लिखी इतनी बुद्धिमान है, पढ़ लिख कर क्या करेगी, तो मतलब कहीं ना कहीं आपको डर है। तो ये सारा उस चैप्टर में बड़े अच्छे से उन्होंने बताया था कि लड़की कोई वस्तु नहीं है, मेज या कुर्सी नहीं है जिसका हाव भाव मोल भाव आप किए जा रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर लिखा जरूर है, उसमें भी लिखा है, आप कहीं भी देखेंगे तो वस्तु लिखा मिलेगा, परंतु मैं इसका विरोध करती हूं और आप भी कीजिए कि कोई, हाँ, पूंजी या संपत्ति क्यों माने भाई, संपत्ति तो आदान प्रदान की जाती है, कभी इसके हाथ में कभी उसके हाथ में। क्यों माने हम लड़की को पूंजी, क्यों माने हम लड़की को वस्तु? फिर भी जो लिखा है उसको सिर्फ हम अपने हिसाब से किस तरह से लिख सकते हैं कि इसके अलावा बेटी मां के लिए सबसे महत्वपूर्ण उसका अंग है, कह सकते हैं ना। अंग को अलग करके हम किसी को भी नहीं दे सकते कि आज तुम एक एक उंगली ले जाओ, कल तुम हमारा पूरा हाथ ले जाना, कह सकते हैं क्या? नहीं। तो महत्वपूर्ण अंग है, उसकी आत्मा है, है ना, उसकी कोख से उसने जन्म लिया है, चाहे वो बेटा हो या बेटी, मां के लिए सब बराबर हैं और वो उसका अंग है जिनको काट कर हम किसी को दे नहीं सकते। जबकि संपत्ति चोरी भी हो सकती है, कोई हमसे ले भी सकता है, छीन भी सकता है, लेकिन जो संतान है वो हमेशा रहती है एक अंग की तरह, महत्वपूर्ण अंग की तरह, ठीक है। जिसे अब वह दूसरे के हाथ में सौंप रही थी, इसके बाद वह नितांत अकेली रह जाएगी। ये ठीक है कि विवाह के बाद <coughs> सॉरी बेटा, लड़की दूसरे घर में जाएगी, ठीक है, तो उसको बुरा लगेगा, लेकिन माँ भी तो नाना जी के घर से आई थी ना, तो ये परंपरा चली आ रही है। एक कहीं आ, मतलब ऐसा सुना है, आप लोग पता कीजिएगा, फिर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि एक भारत में ही कोई एक ऐसा स्थान है जहां लड़की घोड़े पर सवार होकर आती है बारात लेकर, और फिर जो दूल्हा है वो जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्या कह रहे हैं लेखक कवि।
माँ ने बेटी को क्या क्या सीख दी, क्या क्या सिखाने का प्रयास किया माँ ने? माँ ने कन्यादान के बाद अपनी बेटी को विदा करते समय बहुत सारी सीख दी थी। क्या क्या सिखाया था, क्या क्या शिक्षा दी थी कि वह ससुराल में दूसरों द्वारा की गई प्रशंसा से अपने रूप सौंदर्य पर आत्ममुग्ध न हो जाए। पानी में झांक कर अपने चेहरे पर मत रीझना, याद आया? तो यही कहा था। आग का उपयोग रोटियां पकाने के लिए करना, उसका दुरुपयोग अपने जलने के लिए मत करना। आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। वस्त्र आभूषणों के मोह में फंसकर इनके बंधन में ना बंध जाना। वस्त्र और आभूषण बंधन है स्त्री जीवन के, इनके बंधन में यदि तुम बंधी तो अपनी सच्चाई को कभी उनसे कह ही नहीं पाओगी। अपने मन में जो उत्पन्न हो रहा है उसमें मानसिक रूप से तुम खुद प्रताड़ित होती जाओगी और सहन शक्ति तुम्हारी धीरे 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 बढ़ती जाएगी और अपने आप को तुम खो दोगी। ठीक है, नारी सुलभ गुण बनाए रखना पर कमजोर मत पड़ना। ठीक है, ये शिक्षा दी है। अगला प्रश्न है, आप बताइएगा इसका उत्तर। आपकी दृष्टि में कन्या के साथ, यस आ गया ना वही, देखिए ध्यान से सुनिए। आपकी दृष्टि में कन्या के साथ दान की बात करना कहां तक उचित है? क्या कन्या दान, कन्या के साथ दान शब्द जोड़ना सही है? बताइए। बात वही हुई ना कि वस्तु का दान, पैसे का दान, धन दौलत का दान, तो क्या कन्या के साथ जो परंपरा चली आ रही है कन्यादान, तो कन्यादान, कन्या के साथ दान जोड़ना आपको उचित लगता है? अपने विचार मुझे जरूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। जो भी विचार आपके हों बिल्कुल स्वतंत्रता पूर्वक लिखिएगा कि आपको क्यों लगता है कि दान जुड़ाना, जुड़ना चाहिए या आपको क्यों लगता है कि दान शब्द नहीं जोड़ा जाना चाहिए। ठीक है, देखते हैं। मेरी दृष्टि में कन्या के साथ दान की बात करना उचित नहीं है। दान तो किसी वस्तु का किया जाता है, कन्या कोई वस्तु तो नहीं, उसका अपना एक अलग व्यक्तित्व है, रुचि, पसंद, इच्छा, अनिच्छा, बहुत सारी बातें हैं। वह किसी वस्तु की भांति निर्जीव नहीं है, क्योंकि वस्तु तो निर्जीव होती है, नॉन लिविंग होती है। दान देने के बाद दानदाता का वस्तु से कोई संबंध नहीं रह जाता। किसी को जब दान दिया जाता है, चाहे वो मंदिर में दिया जाए, मस्जिद में दिया जाए, गुरुद्वारे में दिया जाए या चर्च में दिया जाए, कहीं भी दिया जाता है, दान मतलब दे दिया तो दे दिया, कोई वास्ता नहीं, हमने तो दे दिया। लेकिन क्या बेटी को विवाह करने के बाद उससे हमारा संबंध टूट जाता है? नहीं ना, ठीक है। परंतु कन्या का संबंध आजीवन माता पिता से बना रहता है। कन्या एक वस्तु जैसी कभी भी नहीं हो सकती है, इसलिए कन्या को दान देने जैसी बात करना पूर्णतया अनुचित है, अनुचित है, हम इसका साथ नहीं देंगे। मैं आपके विचारों को जरूर जानना चाहूंगी कमेंट बॉक्स में। ओके, देखिए, प्रश्न है दुख बांचना से कवि का क्या अभिप्राय है, दुख बांचने का क्या अर्थ है। फिर मैं एक और बात कहना चाहूंगी आपसे, सुनिएगा जरूर, कि जब भी आप उत्तर सही ढूंढने जाएं तो सिर्फ सही उत्तर के पीछे मत भागना बेटा, हर एक ऑप्शन को ध्यान से पढ़ना, और यदि आपको लगता है कि ये गलत है तो क्रॉस लगा दीजिए, क्रॉस करके और उसको देख देख लीजिए कि ये गलत है। ठीक है, मान लीजिए आपने पहला देखा और ये गलत है, अब क्या सुख दुख का अंतर जानना, यदि आपको लगता है कि ये गलत है तो इसको भी क्रॉस कर दीजिए। स्थिति विपरीत होने पर भी पढ़ना, आपको लगता है ये भी गलत है, इसको भी कर दीजिए, मतलब कि इनमें से कोई नहीं होगा, यदि एक उदाहरण दे रही हूं मैं, तो इसको आप टिक कर दीजिए। ऐसा नहीं है कि हम दुख बांचना पहले ही हम ढूंढे सही कौन सा है सही कौन सा है, और हड़बड़ाहट में जल्दबाजी में कुछ भी टिक कर रह जाए। हर एक ऑप्शन को, चाहे वो एबीसीडी हो या क ख ग घ हो, हर एक को ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद ही आपको सही उत्तर पर जाना है। तो बताइए, अभी जैसे अभी मैंने तो जस्ट एग्जाम्पल दिया, आप बताइए दुख बांचने से कवि का क्या अभिप्राय है? जीवन में आने वाले दुखों की समझ होना, दुख बांचना, या सुख दुख का अंतर जानना, या स्थिति विपरीत होने पर भी पढ़ाई करते रहना, लाइट नहीं है फिर भी हम तो अंधेरे में पढ़ रहे हैं ऐसा, या फिर कोई नहीं। क्या लगता है आपको? का? ओके, लेट मी चेक क्या है। वेरी गुड, बहुत सही, very nice, you did well. तो यहां पर हमने देखा कि ये है इसका अंतर। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कविता में शब्दों के द्वारा किसी अवास्तविक वस्तु को वास्तविक सा दिखने को क्या कहा गया है? बहुत अच्छे प्रश्न है, ध्यान से सुनिएगा, पढ़िएगा, समझिएगा और उत्तर दीजिएगा। कविता में शब्दों के द्वारा किसी अवास्तविक, अनरियल, ठीक है, वस्तु को वास्तविक अर्थात रियल सा दिखने को क्या कहा गया है? काल्पनिक शब्द, शाब्दिक सौंदर्य, वास्तविक भ्रम या शाब्दिक भ्रम। आप सोचिए कि कविता में कौन सा शब्द आया था। काल्पनिक शब्द, सबको देखना है हमें, सही के पीछे एकदम नहीं भागना है, टाइम रहता है। किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में जाएं आप, अपनी बोर्ड परीक्षा दें, कभी भी, ठीक है, हर एक प्रश्न को सॉल्व करने का समय रहता है, बशर्ते कि हम समय का अच्छे से उपयोग करें, सदुपयोग करें। ओके, देखते हैं क्या उत्तर है। शाब्दिक भ्रम। ओके, चलते हैं शाब्दिक भ्रम की ओर कि ये सही है या नहीं। बहुत सही, वेरी गुड। शाब्दिक भ्रम आया था। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के। इट मींस कि यही सही आंसर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। लड़कियां स्वभाव से कैसी होती हैं? सरल, कठोर, सहनशील या चालाक? कैसी होती है? सरल, कठोर, सहनशील। क्या लगता है आपको? सरल, सहनशील भी लग रहा है। कठोर को क्रॉस कर दूं, इसको भी क्रॉस कर दूं, इट मींस कि दो जो आंसर है उनमें से एक है। अब बताइए कौन सा हो सकता है? सरल हो सकता है या सहनशील?
लड़की अभी सरल भोली थी, सहनशील भी होती है, तो आपको क्या लगता है कि सरल होगा? चलते हैं, देखते हैं। अरे वाह, क्या बात है। कविता की पंक्तियों को यदि आप याद रखेंगे ना तो उत्तर आपको तुरंत मिल जाएगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हर कन्या विवाह से पूर्व वैवाहिक जीवन के बारे में कैसी कल्पनाएं करती है? क्या सोचती है कि कैसा होगा जीवन? बहुत मधुर, कोरी कल्पना, जस्ट कुछ भी, रंगीन, या इनमें से कोई नहीं। क्या लगता है उसको कि विवाह के बाद अच्छा होगा, बुरा होगा? क्या क्या सोचती है? सुख का आभास तो था लेकिन दुख बांटना नहीं आता था, अर्थात क्या लगता है आपको? मधुर, पक्का लॉक कर दूं? ठीक है, इसको देखती हूँ। रंगीन भी लग रहा है आपको, रंग बिरंगी, बहुत सुंदर। इसको भी देख लेते हैं। कोरी को कट कर दूं, क्रॉस, ये भी क्रॉस कर दूं। चलते हैं, आप में से किसका सही उत्तर है देखेंगे। रंगीन, रंग बिरंगी, मतलब उसको लगता है खुशियां ही खुशियां होंगी, चारों तरफ वातावरण बहुत अच्छा होगा। इस तरह से वो आगे बढ़ती जाती है और उसको वास्तविक जो जीवन है उससे वो एकदम अनभिज्ञ रहती है, अपरिचित रहती है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम। तुक और लय कविता में किसका संचार करती है? तुक और लय, ये शब्द आए हैं कविता में, तो जो तुक और लय थी वो क्या है? भावनाओं का, सुख का, आनंद का या मधुरता का? बताइए। तुक और लय, कुछ तुक और लयबद्ध पंक्तियों की है ना, था ना? क्या है? भावनाओं का, सुख का, आनंद का या मधुरता का? भावनाओं का मुझे नहीं पता, आप बताइए। आनंद का, क्योंकि उसको लगता था कि बस ऐसा ही है ना, आराम से चल जाता है सब, सब जगह खुशियां ही खुशियां होंगी, क्या होगा, कुछ नहीं होगा। लेकिन जैसे उस कदम रखती है, जब उसको पता चलता है कि अच्छा ऐसा भी होता है, तो अचानक वो डर जाती है। इट्स बेटर कि हम अपने आप को बी प्रिपेयर्ड, तैयार रखें। तैयार कैसे रखेंगे? हम अपने माता पिता की सीख को माने, उनकी बातों को तो सुन लें, ठीक है, क्योंकि उनकी सीख हमेशा हमें कदम कदम पर बचाती है, सही राह पर ले जाती है। लड़की की मां को लड़की के किन दुखों की चिंता है? क्यों मां चिंता कर रही है लड़की को कन्यादान करते समय या विवाह या विदा करते समय? क्या लगता है उसको? लड़की की मां को लड़की के किन दुखों की चिंता है? वास्तविक दुखों की, काल्पनिक दुखों की, संभावित दुखों की, या इनमें से कोई नहीं? वास्तविक, क्या बात है, बड़े जल्दी उत्तर दिया है, देखते हैं सही है नहीं। संभावित, क्योंकि संभव उसको तो पता नहीं, वास्तविक का तो उसको पता नहीं ना, क्योंकि धुंधले प्रकाश की पाठिका कहा है। तो यहां पर जो संभावनाएं हो सकती हैं, जो लड़की जिस मतलब लड़की को कुछ नहीं पता कि क्या होगा, लेकिन मां को तो सब कुछ पता है ना कि पॉसिबिलिटीज क्या क्या हो सकती हैं, इसलिए संभावित। ओके, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
कवि ने लड़की को किन सुखों में जीता हुआ दर्शाया है? कैसे सुख? काल्पनिक, वास्तविक, स्वप्निल या इनमें से कोई नहीं? कैसी कल्पनाएं करती है, मतलब कैसे विचार रहते हैं लड़की के, किन सुखों में जीता, अपने आप को जीती है वो कि ये होगा वो होगा, वास्तविक या काल्पनिक या सपने वाले, क्या लगता है आपको? ओके, देखते हैं। बहुत सही, कल्पनाओं में खोई रहती है, ऐसा होगा वैसा होगा ऐसा होगा, यहाँ जाएंगे वहां जाएंगे, कितना मजा आएगा, नए नए कपड़े, वस्त्र, जेवर, आभूषण, बहुत सारी चीजें, तो वो कल्पनाएं कर करके खुश रहती है और वास्तविक जीवन से अपरिचित या अनभिज्ञ रहती है। लड़की की मां दुखी थी क्योंकि उसकी कन्या ही उसकी एकमात्र क्या थी, बताइए? सहारा थी, बेटी थी, पूंजी थी या कोई नहीं? एकमात्र क्या थी? हाँ, सहारा या पूंजी, दो लग रहा है आपको, देखते हैं क्या है। सहारा थी या पूंजी थी? अंतिम पूंजी। पंक्ति देखिए, कितना प्रमाणिक था उसका दुख लड़की को दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। पंक्ति को याद रखो, पोएम को याद रखो। यदि आपको पोएम की पंक्तियां याद हैं तो आपको यहां पर आंसर ढूंढने में तनिक भी परेशानी नहीं होगी बेटा, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ चलें, आइए। धुंधला प्रकाश किसका प्रतीक है? कम रोशनी का, अंधेरा का, अस्पष्ट सुख या अशांति। धुंध पाटिका थी वह धुंधले प्रकाश की, क्रिस्टल क्लियर तो था नहीं, कुछ समझ में तो आ नहीं रहा था। तो बताइए धुंधला प्रकाश कवि ने क्यों कहा है, किसे कहा है? कम रोशनी को, छोटा सा नाइट बल्ब लगाकर, या चारों तरफ बादल छा गए, सूरज ढक गया है, या अंधेरा एकदम, या फिर अस्पष्ट सुख। सुख की कल्पना तो है लेकिन क्या होंगे ये नहीं पता, या अशांति। क्या लग रहा है? गा, देखते हैं। बहुत सही, वेरी वेल डन। ये हुई ना बात, अच्छे से सुनोगे, अच्छे से समझोगे तो अच्छे से उत्तर दे पाओगे। वेरी गुड बेटा। अगला प्रश्न, कविता में आनंद का संचार कौन करती है? शब्द, तुक और लय, सौंदर्य और चित्र। कविता जो रहती है उसमें आनंद का संचार, सर्कुलेशन कौन करता है? शब्द करते हैं, तुक और लय करती है, <clears throat> सौंदर्य करता है या चित्र करता है। कोई भी कविता सुंदर कब लगती है, कब वो एकदम रस भरी हो जाती है? हम्म, अच्छा, तुक और लय राइमिंग टाइप हो जाती है तब। ओके, लेट मी चेक, क्या बात है, एब्सोल्युटली राइट, करेक्ट आंसर। कुछ तुक और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की, वेरी वेल डन।
लड़कियां किनकी प्रशंसा सुनकर वहां के हर कष्ट झेल लेती हैं? ससुराल वालों की, शिक्षिका की, मित्रों की या किसी की नहीं? किसकी? मान लीजिए कोई आपकी प्रशंसा कर रहा है, फिर वहां के हर कष्ट को झेलने के लिए तैयार। यदि आपकी कोई तारीफ कर दे तो फिर हम कुछ भी कष्ट झेलने के लिए तैयार। तो कन्यादान कविता के आधार पर हमें बताना है। बताओ, ससुराल वालों की बात की जा रही है कन्यादान कविता की, या फिर शिक्षिका की? हाँ बताइए, स्कूल में यदि मैडम आपको बहुत तारीफ करे, बेटा आप तो बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छा लिखती हैं, ये वो, फिर आपको डांट भी दे, आपको मानसिक रूप से कुछ भी कह दे कि क्यों नहीं आई थी, स्कूल आना चाहिए, या कुछ भी, बहुत सारी बातें, तो आप उनकी डांट खा लोगे? अच्छा, क्या बात है, मतलब यहाँ शिक्षिका को शामिल नहीं करना चाहिए था, शिक्षिका का अलग रूप है। वेरी गुड। तो बताइए आपको क्या लगता है कन्यादान कविता के अनुसार ससुराल वालों की? लेट मी चेक। बहुत सही, वेरी वेल डन। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। कन्यादान कविता में किसके दुख को वाणी प्रदान की गई है? किसका दुख था, कितना प्रमाणिक था उसका दुख लड़की को दान में देते वक्त, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। लड़की के दुख को, लड़की की मां के दुख को, या कवि के दुख को, या इनमें से कोई नहीं? बताइए किसके दुख को वाणी प्रदान की है, किसका दुख बताया गया है कविता में? हम्म, वाह, इतने जल्दी उत्तर दिया। लड़की की मां के दुख का बताया गया है यहां पर। चेक करते हैं, बहुत सही। अपने लिए तालियां बजा दो भाई, अपने लिए कभी-कभी अपने आप को शाबाशी दे दिया करो, सेल्फ मोटिवेशन मिलता है, अच्छी बात होती है। बहुत बढ़िया, वेरी वेल डन। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। लड़की को अभी क्या करना नहीं आता था? घर का कामकाज, दुखों की भयानकता को समझना, पढ़ाई लिखाई का कार्य, या अपना काम समय पर कर लेना। क्या नहीं आता था उसको? घर का कामकाज, वो तो सीख ही जाएगी। दुखों की भयानकता को समझना, यस, क्या बात है, आप में से कोई कह रहा है कि मैडम यही आंसर है पक्का। या पढ़ाई लिखाई का कार्य, वो तो होता ही रहेगा, जीवन भर पढ़ाई लिखाई करनी है, क्योंकि learning is life long process जो कभी रुकती नहीं है, है ना। शिक्षा जीवन पर्यंत प्रक्रिया है और जो हमेशा सीखता रहता है वो हमेशा आगे चलता भी रहता है। जिसने ये सोच लिया कि भाई मुझे तो सब कुछ आ गया, वो वहीं पर रुक गया, और रुक गया अर्थात ठहरे हुए पानी की तरह, स्टोर किए हुए वाटर की तरह, जो पीने योग्य नहीं होता। तो मनुष्य जीवन है तो सीखते हमेशा हमें रहना है, है ना, लर्निंग हमेशा करते रहना है, तो वो तो चलता ही रहता है। या अपना काम समय पर कर लेना, वो भी सीख ही जाते हैं हम। तो ओके, आपने कहा दुखों की भयानकता को समझना, क्योंकि उसको दुख बांचना नहीं आता था, कविता की पंक्ति थी। सुख का आभास तो था लेकिन दुख बांचना नहीं आता था। ओके, वाह, मेरे बच्चों ने तो बड़े अच्छे से जवाब दिए। इट मीन्स कि आपने कविता को बहुत अच्छे से सुना है, समझा है। दूसरा, आपने जो इससे प्रीवियस जो वीडियो था NCERT Solutions का, वो भी आपने अच्छे से देखा है और अब आप अच्छे से उत्तर दे पा रहे हैं। तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों से कवि का क्या तात्पर्य है, क्या कहना चाहते हैं कवि, ध्यान से सुनिएगा। कवि का तात्पर्य उस सामान्य ज्ञान की प्राप्ति से है जो विवाह से पूर्व लड़की को परिवार में दिया जाता है। देखते हैं, लयबद्ध कविता की रचना करना, सुर में सुर मिलाकर गीत गाना या लयबद्ध संगीत की रचना करना। अच्छा, तीनों है ही नहीं, पहला है पक्का? ओके, देखती हूँ। बहुत सही, वेरी गुड। कैसे जाना, क्योंकि बहुत बड़ा लिखा था इसलिए। ओके, क्योंकि ये तीनों नहीं थे इसलिए वो था। वेरी गुड, बहुत सही। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के। यस, फिर से अलंकार से संबंधित प्रश्न आ गया। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के, पंक्ति में निहित अलंकार बताइए, जो कि अब तो आपकी टंग पर है, मस्तिष्क पर है। बताइए, रूपक, श्लेष, उत्प्रेक्षा या उपमा? बताओ। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के, कौन सा अलंकार हो सकता है इसमें? रूपक, उपमानुरूप में समान, श्लेष जहां एक ही शब्द से अनेक अर्थ चिपके हुए होते हैं, उत्प्रेक्षा जहां कुछ भी मान लिया जाता है अर्थात संभावनाएं दिखाई जाती हैं, या तुलना की जाती है उपमा। बोलो बोलो बच्चों, कुछ तो बोलो, I am waiting. रूपक, किसी ने उपमा कह रहे हैं, कोई रूपक कह रहे हैं। उत्प्रेक्षा नहीं है पक्का, श्लेष भी नहीं है, क्रॉस कर दूं? ओके, फिर इन दोनों में कंफ्यूजन, ऐसा तो नहीं कि इन दोनों में कोई हो, चेक करते हैं। उपमा क्यों? क्योंकि तरह शब्द आया है, मतलब तुलना की जा रही है, और उपमा अलंकार में उपमान और उपमेय की तुलना की जाती है, इसलिए यहां पर उपमा अलंकार होगा। वेरी गुड, बहुत सही। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं बेटा। माने कहा लड़की होना पर लड़की जैसी दिखाई मत देना, ऐसा क्यों कहा? तो अब फिर से आपको इसमें अलंकार बताना है कि लड़की तो होना पर लड़की जैसी दिखाई मत देना। अलंकार है विरोधाभास, प्रतीक, उत्प्रेक्षा, उपमा। अच्छा, नाइन्थ में पढ़े होंगे ना बेटा आपने? मैंने इन दोनों के बारे में अभी कभी नहीं बताया ना, क्योंकि ये आए नहीं थे। तो क्या उत्प्रेक्षा लग रहा है आपको? नहीं, ओके। उपमा लग रहा है क्या? नो।
इसलिए तो नहीं कह रहे कि अब इनमें से कोई होगा तो मैडम ही बता देंगी, हम क्यों कष्ट करें। <laughs> ओके, बता देती हूँ। माँ ने कहा लड़की तो हो ना, पर लड़की की तरह दिखाई मत देना। विरोध किया है ना, लड़की हो लड़की की तरह मत दिखो, विरोधाभास, एकदम ऑपोजिट। तो आई थिंक विरोधाभास is right answer. Let me check. Yes, ठीक है, जहाँ पर विपरीत हो, ठीक है, जैसे कि लड़की तो हो, लड़की जैसी दिखाई मत देना, अलग लग रहा है नहीं, हो फिर भी नहीं करना है वैसा। तो जो परिस्थितियाँ हो उसके विपरीत यदि कोई बात आती है, विरोध में ऑपोजिट कोई बात आती है, तो वहाँ विरोधाभास अलंकार होता है। और जहाँ पर कोई एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं, प्रतीक सिंबल्स की बात जहाँ की जाती है, वहाँ प्रतीकात्मक अलंकार होता है, प्रतीक अलंकार। क्लियर है बेटा? और डिटेल में जब हम एक बार और रिवीजन करेंगे तो अलंकार समझ लेंगे। ओके, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। माँ ने बेटी को अपने चेहरे पर मत रीझना, ऐसा क्यों कहा? बताइए, ऐसा क्यों कहा कि अपने चेहरे पर मत रीझना? वो क्या कहना चाहती थी? क्योंकि नववधु अपनी सुंदरता की प्रशंसा सुनकर ससुराल वालों की द्वारा, ससुराल वालों की द्वारा छली जाती है, अर्थात उनकी बातों में आ जाती है और फिर उनका शोषण होता है, अत्याचार सहना पड़ता है, कुछ ऐसा। या सुंदरता चिरस्थायी नहीं होती। चिरस्थायी मीन्स शाश्वत, हमेशा के लिए, कि जो जैसा है वो वैसा ही रहेगा। क्या ऐसा होता है? पेड़ पौधे हो, कोई वस्तु हो, मनुष्य हो, कुछ भी हो, क्या हमेशा एक सा रहता है? नो, पक्का? ठीक है। सौंदर्य की प्रशंसा सुनना स्त्री की कमजोरी होती है, ऐसा ही, ऐसी बात है क्या? मुझे तो नहीं लगता है, ऐसा तो नहीं है कि कोई प्रशंसा कर दे। हमें अपने आप का पता होना चाहिए कि वेयर I am standing, मैं कौन हूं, मैं कहां हूं, मैं कैसी हूं। दूसरे तारीफों के पुल बांधे तो I can observe ना कि भाई ये बड़े बड़े तारीफों के पुल बाँध रहे हैं, प्रशंसा में नहीं पड़ना है हमें, हमें पता है कि हम क्या हैं। तो अपने आप को जानना सबसे कठिन होता है बेटा, अपने आप को नियंत्रित या कंट्रोल करना भी सबसे कठिन काम है। अक्सर क्या होता है, आ, बताती हूं कि सबसे जो मुश्किल काम होता है, दुनिया के सबसे मुश्किल कामों में से एक काम है अपने काम से काम रखना और अपने आप को जानना, और अक्सर यही नहीं करते। दूसरा क्या कर रहा है, उसने क्या किया है, वो खुश क्यों है, वो दुखी क्यों है, उसके पास इतना धन क्यों है, इसके पास इतना कम क्यों है, इसमें इंसान लगा रहता है। इसके स्थान पर यदि वो स्वयं पर ध्यान दे, अपने आप पर ध्यान दे, तो बहुत सारा कुछ अपने आप ही प्राप्त हो जाता है। समझे? तो यहाँ पर बताइए क्या, क्या कहना चाहते हैं? का और खा कथन सत्य है, ऑप्शन ये भी दिया है। सौंदर्य की प्रशंसा सुनकर स्त्री कमजोर हो जाती है, क्रॉस कर देते हैं, कोई कमजोरी वमजोरी नहीं है, मैं तो अपने अनुभव से बता रही हूँ, ठीक है, मेरी तो कोई प्रशंसा करे मैं कभी नहीं पिघलती हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर क्योंकि नववधु अपनी सुंदरता की प्रशंसा सुनकर ससुराल वालों द्वारा छली जाती है, ये भी लग रहा है आपको।
और सुंदरता चिरस्थायी नहीं होती, अर्थात ऐसा नहीं है कि जो जैसा है वो वैसा ही रहे। ये भी सही लग रहा है। इट मींस कि आंसर कौन सा सही होगा? का और खा कथन सत्य हैं, इसको कर देते हैं टिक। ओके, चेक करते हैं बेटा। हाँ ओके, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए। क्योंकि नववधु अपनी सुंदरता की प्रशंसा सुनकर ससुराल वालों द्वारा छली जाती है, यह भी हो सकता है। दूसरा, सुंदरता चिरस्थायी नहीं होती, ये वास्तविक जीवन है, लेकिन कविता के अकॉर्डिंग यही इसका सही, यही इसका सही उत्तर है। ठीक है, समझ में आया? कविता के अकॉर्डिंग यदि हम देखते हैं तो क्योंकि वहां पर लिखा है कि सुंदरता पर मत रीझना, ये जो बात है जनरल बात है, ये सिर्फ वर्बल हमने कही थी क्योंकि कविता में ऐसा कुछ नहीं लिखा है, और हमें उत्तर किस तरह से देना है कविता के आधार पर, इसलिए first one is right answer. Clear हुआ बेटा? Clear? Okay, very well done. आगे चलते हैं। दुख बांचना में निहित गूढ़ अर्थ स्पष्ट कीजिए। दुख बांचने में जो बहुत मेन गहराई से, गूढ़ मीन्स गहराई से, बिल्कुल अंतःस्थल तक जाकर, डीपली डेप्थ में जाकर बताइए कि दुख बांचने का अर्थ क्या है। दुख की पहचान, जीवन में आने वाले दुखों की जानकारी रखना, भावी अर्थात भविष्य, जीवन के हर पक्ष की समझ रखना, या उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। क्या लगता है आपको? <coughs> दुख की पहचान, जीवन में आने वाले दुखों की जानकारी रखना, भावी जीवन के हर पक्ष की समझ रखना, क्या हो सकता है? क्या लगता है आपको? लग रहा है ये वाला पक्का? देखते हैं, चेक कर लेते हैं। बहुत सही, गुड, नाइस। आगे चलते हैं। वस्त्र और आभूषणों को नारी जीवन में कैसा बताया गया है? वस्त्र और आभूषण सौंदर्यवर्धक जैसे अलंकार होते हैं कविताओं के लिए, शाब्दिक भ्रमों की तरह, शिक्षाप्रद या कोई नहीं। फिर हमें कविता के आधार पर ही उत्तर देना है क्योंकि कविता से रिलेटेड ही क्वेश्चंस हैं, तो हमें सामान्य उत्तर ना देकर कविता से संबंधित उत्तर देना है। बताइए, वस्त्र और आभूषण किसकी तरह है? शाब्दिक भ्रमों की तरह। ओके, देखते हैं, बहुत सही। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन के, एक, एक पंक्ति ही है ना, तो इसलिए यही उत्तर होगा। ऋतुराज जो कवि हैं हमारे कन्यादान कविता के, आप बताइए उनका जन्म कब हुआ था? जीवन परिचय आपने सुना था, समझा था, आपकी पाठ अभी पलट कर मत देखिए, पेज मत पलटिए प्लीज। हाँ, आप बताइए कि किसको याद है कि ऋतुराज का जन्म कब और कहां हुआ था? सन 1940 में राजस्थान के भरतपुर में, या सन 1948 में उदयपुर में, या सन 1944 में जोधपुर में, या सन 1940 में जयपुर में?
अच्छा, सारे ऑप्शन ही कंफ्यूज कर रहे हैं आपको, मतलब आपने सही से नहीं सुना था। क्या लग रहा है फिर भी एक कोई तो बताओ, क्या लगता है, क्या लग रहा है? पहला, चौथा भी लग रहा है, तीसरा भी लग रहा है, दूसरा भी लग रहा है। चेक कर लेते हैं। पहला, 1940 में राजस्थान के भरतपुर में हुआ था किनका जन्म? कवि ऋतुराज जी का। अब याद रखना, भूलना नहीं है कि उदयपुर, जोधपुर, जयपुर, ये सब के सारे के सारे ऑप्शंस आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए हैं। हमें क्या याद रखना है? राजस्थान के भरतपुर में। ठीक है, याद रहेगा ना बच्चों? चलो आगे चलते हैं। ऋतुराज जी ने आजीविका के लिए किस क्षेत्र को चुना? बताइए। पूरा अच्छे से हमने सुना था ना कवि परिचय के समय। वकालत, आजीविका में जीवन यापन करने के लिए उन्होंने क्या चुना? अध्यापन, व्यापार या चिकित्सा? चिकित्सा समझते हैं? हम्म, यस। वकालत, अध्यापन, व्यापार या चिकित्सा। क्या वो व्यापारी थे? क्या वो चिकित्सक या डॉक्टर थे? क्या वो शिक्षक थे या वो वकील थे? क्या था उनके जीवन में? अच्छा, किसी कोई कह रहा है कुछ? वकालत पक्का? देखते हैं। अध्यापन, अध्यापन में आए तभी तो लेखन कार्य में आए। ठीक है, वेरी गुड। चलो आगे चलते हैं। कन्यादान कविता में मां के दुख को प्रमाणिक क्यों कहा है? क्यों कहा है कि उसको और कहीं से प्रमाण या प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या आवश्यकता होती है, प्रूफ देने की आवश्यकता नहीं है, उसका दुख अपने आप में प्रमाणिक है, है ना, प्रमाणित है। क्यों कहा है? क्योंकि मां का दुख प्रमाणिक होता है, मां का दुख सबसे बड़ा होता है, मां का दुख अतुलनीय होता है। कन्यादान करना मां के लिए अत्यंत पीड़ादायी होता है। क्यों कहा है, क्या कहा है, इसका अर्थ क्या है बताइए? प्रमाणिक होता है या सबसे बड़ा होता है या अतुलनीय अर्थात इनक्रेडिबल होता है या फिर अत्यंत दुखदाई, पीड़ादायी मीन्स अत्यंत दुखदाई होता है। ओके, चेक करते हैं। <clears throat> बिल्कुल अत्यंत पीड़ादायी होता है। और ये माँ ही समझ सकती है कि बेटी जब जाती है या बेटा भी कहीं जॉब करने के लिए या कहीं अपना घर बसाने के लिए जब जाते हैं ना, तो माँ का दिल रोने लगता है। वो अलग बात है कि वो आपके सामने अपने आंसू छुपा लेती हैं, लेकिन माँ की पीड़ा को तो सिर्फ माँ ही समझती है। इतना हम अवश्य कर सकते हैं कि एक बात आप, मैं फिर आपसे कहना चाहूंगी बेटा, कि अपने माता पिता को कभी दुखी मत करना। उनको आपकी धन दौलत ऐशो आराम से कुछ नहीं चाहिए। वे हमेशा आपको बहुत ऊंचाइयों पर देखना चाहते हैं, आपकी तरक्की, आपके स्वास्थ्य की दिन रात प्रभु से, ऊपर वाले से, जिसको भी आप मानते हैं, अल्लाह, ईश्वर, जो भी हो, उससे प्रार्थना करते हैं, दुआ मांगते हैं कि हमारे बच्चे को खुश रखे, स्वस्थ रखे। हमारा फर्ज सिर्फ इतना है कि हम उनको खुशी दें, हमारे कारण कभी उनकी आंखों में आंसू ना आए, इतना हमें ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
मां को अपनी बेटी अंतिम पूंजी क्यों लग रही थी? क्योंकि पुत्री मां की सबसे निकट होती है, या वह उसके सुख दुख की साथिन होती है, या स्त्री जीवन से जुड़ी समस्याओं पर वह अपनी बेटी के साथ बातचीत भी कर सकती है, या सभी कथन सत्य हैं। क्या लग रहा है आपको? सभी कथन सत्य हैं? चेक करते हैं। बहुत सही, वेरी गुड। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं बेटा। धुंधले प्रकाश की पाठिका होने से क्या आशय है? कवि ने क्यों ऐसा कहा था? पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की। अज्ञान की स्थिति होना, कम दिखाई देना, विषय का अस्पष्ट ज्ञान होना, या अक्षर का ज्ञान ना होना। बताइए। अज्ञान की स्थिति होना, कम दिखाई देना, विषय का अस्पष्ट होना, या अक्षर का ज्ञान ना होना। क्या लग रहा है आपको? हम्म, मतलब कुछ भी जानकारी ना होना अर्थात अज्ञान की स्थिति होना। Let me check. विषय का किसी भी विषय, विषय मतलब हिंदी, अंग्रेजी, सोशल साइंस या विज्ञान, इनकी विषय की बात नहीं, जीवन का विषय कि आगे जो होने वाला है उसके बारे में उसको कुछ नहीं पता था। इसलिए कवि ऋतुराज जी ने छोटे बच्चों को, आपको, सिर्फ कन्या या लड़की को नहीं, आप सब धुंधले प्रकाश की के पाठक हैं और पाठिकाएं हैं, क्योंकि आपको अभी जीवन की सच्चाइयां, जीवन की वास्तविकता की कोई जानकारी नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं। लड़की अभी सयानी नहीं हुई थी, पंक्ति का आशय क्या है? वह अभी वयस्क नहीं थी, ठीक है, वह अभी बालिका ही थी, वह अभी मानसिक रूप से अपरिपक्व थी, या कोई नहीं। क्या लग रहा है आपको? अभी वयस्क नहीं थी, अभी बालिका थी, अभी मानसिक रूप से अपरिपक्व थी, या इनमें से कोई नहीं? क्या लग रहा है आपको? फिर आ गए आप दो ऑप्शंस में कंफ्यूज हो गए। कौन कौन से में? ये लग रहा है, ये भी लग रहा है, ये भी लग रहा है। <laughs> अच्छा देखते हैं भाई कौन सा है। यस, क्योंकि अभी मानसिक रूप से वह अपरिपक्व थी, और मानसिक रूप से अपरिपक्व या <coughs> सॉरी इमेच्योर होने का क्या अर्थ है कि उसको जीवन की वास्तविकताओं का ज्ञान नहीं था। सिर्फ अच्छा अच्छा सुंदर सुंदर सब कुछ यही लगता था उसको कि सब अच्छा होता है, लेकिन वास्तविकताओं से बहुत परे थी, बहुत दूर थी। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम। पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, यहां पाठिका कौन है? पाठिका स्वयं लड़की, लड़की की मां, लड़की की सहेली, या कोई नहीं? लड़की। क्या बड़े बड़े जल्दी उत्तर दे दिया, बहुत सही, वेरी गुड बच्चों, बहुत सही। आगे बढ़ते हैं।
जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। फिर से अलंकार से संबंधित प्रश्न आ गया, और अलंकार से प्रश्न जब भी संबंधित होगा मैं तो हंड्रेड परसेंट उम्मीद आप लोगों से लगाकर बैठूंगी। जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो, जैसे जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। यमक, श्लेष, उत्प्रेक्षा, रूपक, जैसे तैसे, ज्यों त्यों, मानो मनहु, जानो जनहु, किसके वाचक शब्द हैं? अच्छा, उत्प्रेक्षा, देखते हैं उत्प्रेक्षा, आपको लग रहा है उत्प्रेक्षा इज राइट आंसर? ओके, ये क्या बात है, वेरी वेल डन। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। धुंधले प्रकाश का, प्रकाश भी है लेकिन धुंधला है, तो धुंधले प्रकाश का अर्थ क्या है? अंधेरा, उजाला, स्पष्ट ज्ञान या स्पष्ट ज्ञान? अंधेरा उजाला नहीं है, स्पष्ट ज्ञान भी नहीं है, अर्थात अस्पष्ट ज्ञान है। ओके राइट। तुकों और लयबद्ध पंक्तियों का क्या अर्थ है? कुछ तुकों और लयबद्ध पंक्तियों की पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। सीधी बात को समझना, हर प्रकार की बात को समझना, अल्हड़पन, अल्हड़पन मीन्स बचपना, एकदम जो ठीक है ना, हमें कुछ नहीं पता, हमें कुछ नहीं पता, ऐसा नहीं बच्चे आप लोग, मस्ती भरा जीवन। तो यहां पर तुकों और लयबद्ध पंक्तियों की क्या है? सीधी बात को समझना या हर प्रकार की बात को समझना या अल्हड़पन या फिर मस्ती भरा जीवन। क्या लगता है, क्या लग रहा है? ओके, चेक करते हैं। सीधी बात को समझना मतलब मनुष्य जो समाज था वो क्या सोचता था कि लड़कियों के बारे में कमजोर, मतलब वही जैसा मैंने आपको एक चित्र बनाया था कि लड़की को कमजोर समझा जाता है, चार दीवारी के अंदर रहने वाली बताया जाता था, बच्चों का पालन पोषण करने वाली बताया जाता था, और बस जो ढर्रा चला आ रहा है, जो परंपरा चली आ रही है, जो रीति रिवाज क्या कहें उनको, रूढ़िवादी विचारधारा जो चली आ रही है, उसके आधार पर लड़की की पहचान बना दी थी कि ये तो ऐसी ही है, शिक्षा विक्षा नहीं देना है इसको, पढ़ाई लिखाई नहीं कराना है, नहीं तो हमारे साथ तर्क वितर्क करेगी, डर भी था। <laughs> ठीक है, तो सीधी बात को समझना अर्थात वो जो आ, समाज का जो नजरिया था, बहुत पहले की बात कर रहे हैं हम, आज तो परिस्थिति कुछ अलग है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ। <clears throat> शाब्दिक भ्रम का क्या अर्थ है? झूठी प्रशंसा करना, भ्रम जाल में फंसना, शब्द भ्रम होते हैं या कुछ नहीं, कोई नहीं। क्या होते हैं बताइए? झूठी प्रशंसा करना, भ्रम जाल में पड़ना या शब्द भ्रम होते हैं या कोई नहीं। पहला पक्का आपके कहने पर देखती हूं, बहुत सही, वेरी गुड। आई होप आपको ये समझ में आए होंगे, है ना।
यस, आप फिर से ध्यान से सुनिए, समझिए और गौर फरमाइए यहां पर जो मैं आपको बताने जा रही हूं कि किस तरह से आप हमारे मैग्नेट ब्रेन्स प्लेटफॉर्म पर जाएंगे, वो भी एकदम फ्री, कोई टिकट नहीं देना, कोई टिकट के पैसे नहीं देना आपको, और आप गाड़ी में बहुत अच्छे से सवार भी करेंगे और अपनी मंजिल तक पहुंचेंगे। कैसे, आइए बताती हूं। सबसे पहले हमें इंटरनेट ओपन करना होगा अपने मोबाइल से या जो भी सिस्टम रखे हैं आप उससे, ठीक है। उसके बाद हम गूगल पर जाएंगे या क्रोम पर जाएंगे, टाइप करेंगे हम मैग्नेट ब्रेन्स, ठीक है। मैग्नेट ब्रेन्स जैसे ही हम टाइप करेंगे हमारे सामने कुछ इस तरह से पेज आएगा, ये दिखाई देगा स्क्रीन पर, ठीक है। स्क्रीन पर हमने देखा तो सबसे पहले और एक बात बेटा, जो भी दिखाई देता है ना उसको पढ़ा करो, आप तो सब पढ़े लिखे बच्चे हो ना, तो आपको क्या देखना है, देखना है यहाँ कि आपको पढ़ना क्या है। cbse इंग्लिश मीडियम के कोर्सेज चाहिए आपको, या cbse ही हिंदी मीडियम के कोर्स चाहिए आपको, या फिर एनटीएससी परीक्षा की तैयारी से संबंधित आपको कोई जानकारी चाहिए, या फिर ओलंपियाड जो होते हैं, हर विषय के ओलंपियाड होते हैं, उनसे रिलेटेड आपको कोई इंफॉर्मेशन चाहिए। तो जो भी आपको इंफॉर्मेशन चाहिए, जिससे भी रिलेटेड, जिससे भी संबंधित, आप उसको क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने cbse हिंदी मीडियम पर जाना है तो आपने यहां पर क्लिक कर दिया, ठीक है। जैसे ही आप cbse हिंदी मीडियम पर जाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ ये फिर से ये टीचर्स दिखाई दे रहे हैं, कोर्स दिखाई दे रहे हैं। तो आपको क्या करना है, मान लीजिए आपको हिंदी के चैनल पर जाना है, तो जैसे ही आप फिर यहाँ क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने हिंदी वाला कुछ इस तरह से आ जाएगा स्क्रीन पर। अब यहाँ पर कक्षा टेंथ, क्योंकि आप टेंथ के हैं तो आप पहले देखेंगे क्या है, कि क्या क्या दिया है। देखिए यहाँ पर दिया है पाठ्यक्रम संबंधी विषय का संपूर्ण विज्ञान, मतलब अध्यापन का वीडियो, अध्याप अध्याय का वीडियो, सब कुछ दिया है, सभी राज्यों के लिए उपयोगी, ये सारा कुछ दिया है। अब आप जाएंगे वॉच चैप्टर्स वाइज वीडियोस, किस कौन सा चैप्टर आप देखना चाहते हैं, कौन से चैप्टर पर आप जाना चाहते हैं, तो आप भटकेंगे ही नहीं और आप तुरंत उसी चैप्टर पर चले जाएंगे। मान लीजिए आपको पहला पाठ्यक्रम देखना है, अपनी ही आ, हिंदी मीडियम का पूरा जो हिंदी की हमारी बुक है उसका आपको सिलेबस देखना है, सिलेबस ओवरव्यू देखना है, सब कुछ कि आखिर हम साल भर पढ़ेंगे क्या, क्या क्या शामिल होगा इसमें। तो हम चलेंगे इस पर। जैसे ही हम इस पर जाएंगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पर इस तरह से एक फिर आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई देगा, और जब स्क्रीन पर दिखाई देगा तो विषय सूची के साथ यहाँ पर कुछ आपकी बुक्स भी नजर आएंगी। तो पाठ्य पुस्तक पुस्तक से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ इस वीडियो को प्ले करते ही, और किसी भी वीडियो को आप स्किप नहीं करेंगे, आराम से सुनिएगा, आराम से समझिएगा। कोई भी विषय, कोई भी विषय, चाहे आप हिंदी को सर्च करें, विज्ञान को सर्च करें, जो भी विषय आप कर रहे हैं, सपोज आपने देखा विषय सूची को आप देखना है तो पाठ्यक्रम क्या है, तो आराम से देखिएगा, क्योंकि हर एक पाठ की जानकारी आपको प्रायर में हो जाएगी। सोचिए आप जरा, यदि आपको पाठ स्टार्ट करने से पहले ही सिलेबस की जानकारी पूरी होगी आपके मस्तिष्क में, तो आप कितना स्मार्टली आगे की पढ़ाई कर पाएंगे, आगे के कार्य कर पाएंगे, है ना। जब आप देखेंगे कि अच्छा, यदि आप course a पढ़ते हैं तो तुरंत आपको course a की बुक्स दिखाई दे जाएंगी, क्षितिज और कृतिका। यदि आप कोर्स बी ऑप्ट किया है आपने तो आपको स्पर्श और संचयन की बुक्स नजर आ जाएंगी। तो इन पर आते ही आप इससे रिलेटेड क्या-क्या जानकारी, तो यहां पर आपको मैग्नेट ब्रेन्स में ढेरों पाठ्यक्रम से संबंधित संपूर्ण जानकारी, संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी एक ही चैनल पर, एक ही प्लेटफॉर्म पर, वो भी एकदम मुफ्त। पूरा पूरा एसी ट्रेन का आनंद लेंगे, जीवन का सफर में जाएंगे और वो भी इतने आराम से अपनी मंजिल तक पहुंचेंगे मैग्नेट ब्रेन्स की सहायता से कि बेटा आपको खुद ये प्राउड फील होगा कि क्या तो मैंने बुद्धि से काम लिया और क्या तो मैं इस चैनल पर आ गया, thanks to me, thanks to God, आप खुद कहेंगे, क्योंकि हमसे बड़ा कोई हमारा निर्णायक नहीं होता, कोई जज नहीं होता। तो इसके लिए क्या करना होगा आपको? आपको इसके लिए मैग्नेट ब्रेन्स को हमारे प्लेटफॉर्म पर आएंगे और चैनल को आपको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना पड़ेगा, करना चाहिए और आप करेंगे। आई होप आप ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। क्यों? और एक बात बता दूं मैं, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स एकदम 100% फ्री एजुकेशन है। क्लास 6 टू 12 हिंदी मीडियम की मैं बात कर रही हूं, तो संपूर्ण एकदम सब कुछ फ्री है। यहां पर आपको कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना होगा कभी भी इन फ्यूचर। आप ये मत सोचिएगा कि मैं आज की बात कर रही हूं या वर्तमान की बात कर रही हूं, आपको हमेशा फ्री वीडियोस यहां पर उपलब्ध होंगे, अवेलेबल रहेंगे। जिस भी विषय से संबंधित जो भी आपको जानकारी चाहिए, तो इसके लिए बस आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें ताकि आपके मित्र, आपके परिचित भी इसका लाभ उठा सकें। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, बाय बाय, थैंक यू।